जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी का हमारे दृढ़ संकल्प पर NCERT Special Course की फ्री क्लासेस में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे Class 8 की NCERT History का चैप्टर नंबर 3। हमारे आज के इस चैप्टर का नाम है ग्रामीण क्षेत्र पर शासन चलाना। आज के इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे कि जब अंग्रेजों ने अपनी सत्ता स्थापित कर ली तो सत्ता स्थापित करने के बाद में हमारे देश के ग्रामीण इलाकों अर्थात गांव देहात के क्षेत्रों पर शासन कैसे चलाया, क्योंकि जो ग्रामीण क्षेत्र थे यहीं से मुख्य रूप से कर वसूला जाता था और यही क्षेत्र मुख्य रूप से उत्पादक गतिविधियों के भी केंद्र हुआ करते थे। आज के इस वीडियो में हम इस चैप्टर का संपूर्ण निचोड़ लेकर के आए हैं, जिसमें चैप्टर में दिए गए सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को एक एक करके बेसिक के साथ में अब हम यहां पर डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना, जिससे कि हमारे इस NCERT Special Course की आने वाली सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपने अभी तक की आई हुई हमारी क्लासेस को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने प्लेलिस्ट प्रोवाइड कर दी है। प्लेलिस्ट के माध्यम से अभी तक की आई हुई सभी क्लासेस आप ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा NCERT Special Course एक ऑल इन वन कोर्स है।
अब हम।
इस कोर्स में हम क्लास 6 से लेकर के 12 तक की NCERT history, geography, polity and economy को कंप्लीट कवर करने वाले। इसकी क्लासेस हमने 5 अगस्त से स्टार्ट कर दी हैं एंड दिसंबर 2024 तक अर्थात 5 महीने में हम इस कोर्स को कंप्लीट भी कर देंगे। इस कोर्स में हम NCERT की proper recorded classes, special notes, test series and most important topics पर आधारित क्विज भी प्रोवाइड कर रहे हैं। एंड हाँ, आपके डाउट्स को क्लियर करने के लिए एक डाउट ग्रुप दिया गया है और साथ ही साथ 1-to-1 session का भी ऑप्शन अवेलेबल करवाया गया है। और हमारे इस NCERT Special Course की दो बड़ी खासियतें हैं। पहली खासियत तो ये है कि इस कोर्स में आने वाली सभी क्लासेस को हमने बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करने का निर्णय लिया है, जो कि हमारी एप्लीकेशन एंड यूट्यूब चैनल दोनों ही जगहों पर बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड की जा रही है। अगर आप यूट्यूब पर इस वीडियो को देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कीजिएगा, अभी तक की आई हुई सभी क्लासेस की हमने प्लेलिस्ट प्रोवाइड कर दी है और आगे आने वाली क्लासेस को भी इसी तरह से प्लेलिस्ट के माध्यम से आपको प्रोवाइड की जाएंगी। इस कोर्स की दूसरी खासियत यह है कि ये एक ऑल इन वन कोर्स है। वैसे तो इस कोर्स को हमने स्पेशली UPSC वालों के लिए डिजाइन किया है, लेकिन इस कोर्स में आने वाली हर एक क्लास में हम चैप्टर का संपूर्ण निचोड़ लेकर के आते हैं। फिर उस संपूर्ण निचोड़ में दिए गए हर एक टॉपिक को हम बेसिक से लेकर के एडवांस तक डिस्कस करते हैं, जिससे कि चैप्टर से बनने वाले हर एक प्रश्न को हम बारीकी से समझ सकें। तो आप अगर UPSC के अलावा स्टेट पीसीएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आपका सीटेट हो गया, सुपर टेट हो गया, या फिर आपका बीपीएससी तैयारी हो गया, तो भी आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए सिंपली आप हमारे दृढ़ संकल्प ऐप को डाउनलोड कीजिएगा। ऐप की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है। ऐप डाउनलोड करने के बाद में ऐप पर रजिस्टर कर लेना। रजिस्टर जब आप कर लेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखेगा। यहां पर अगर आपको इस कोर्स के केवल नोट्स चाहिए हैं तो आप इस पर क्लिक कीजिएगा। अभी क्लास 6 से लेकर के 8 तक के NCERT हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी के नोट्स अवेलेबल हैं, आप यहां पर देख सकते हो, प्राइस भी दिया गया है। एंड अगर आपको कंप्लीट पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो आप इस पर क्लिक कीजिएगा।
क्लास 6 से लेकर के 8 तक की और क्लास 6 से लेकर के 12 तक की कंप्लीट NCERT के दो कोर्स अवेलेबल है और एक क्लास 6 से लेकर के 10 तक की NCERT पर बेस्ड और कोर्स यहां पर जल्द ही ऐड कर दिया जाएगा। आप दोनों में से आपको जो भी परचेस करना है उस पर क्लिक कीजिएगा, यहां पर उसकी आपको डिटेल मिल जाएगी, यहां पर ओवरव्यू दिया गया, ठीक है, एंड उसमें क्या कंटेंट मिल रहा है आप यहां पर क्लिक करके देख सकते हैं एंड सिंपली बाय now पर क्लिक करके उस कोर्स को परचेस कर लीजिएगा। एंड हमारा जो NCERT Special Course है इसमें जो इसकी क्लासेस आने वाली वो सारी की सारी फ्री है, लेकिन बाकी चीजों को का अगर आपको लाभ लेना है तो इसके लिए आपको कोर्स परचेस करना पड़ेगा। अब चलिए इसी के साथ में हम आगे बढ़ते हैं और अपने मेन टॉपिक अर्थात आज के इस चैप्टर पर फोकस करते हैं। चैप्टर का नाम है ग्रामीण क्षेत्र पर शासन चलाना। देखो पिछले चैप्टर अर्थात चैप्टर नंबर 2 में हमने डिस्कस किया था कि अंग्रेज भारत देश में कब और कैसे आए, आने के बाद में व्यापार शुरू किया, व्यापार से युद्ध की स्थितियां कैसे क्रिएट हुई, फिर उन्होंने यहां पर युद्ध किया और युद्ध करने के बाद में अपनी सत्ता स्थापित की। सत्ता स्थापित करने तक की कहानी को हमने पिछले चैप्टर में डिस्कस कर लिया था। उसके आगे सत्ता स्थापित करने के बाद इन्होंने यहां का शासन कैसे चलाया ये आज के इस चैप्टर में हमें यहां पर डिस्कस करना है। तो आज के इस चैप्टर की सबसे पहली हेडिंग हमें मिलती है कंपनी दीवान बन गई। कंपनी बंगाल की दीवान कैसे बनी, आइए इसको पहले हम थोड़ा सा समझ लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर कहा जा रहा है 12 अगस्त सन 1765 को मुगल बादशाह ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल का दीवान तैनात किया, अर्थात बंगाल का मुख्य शासक बना दिया। दीवानी मिलने के तौर पर कंपनी अपने नियंत्रण वाले भूभाग के आर्थिक मामलों की मुख्य शासक बन चुकी थी, अर्थात जितने इलाके में कंपनी का नियंत्रण था उस इलाके के मुख्य शासक अर्थात ये राजा या फिर को नवाब या फिर को दीवान बन चुके थे। अब उसे अपनी जमीन का शासन चलाने और आमदनी को व्यवस्थित करने का रास्ता ढूंढना था। हुआ क्या, 12 अगस्त सन 1765 तक आते आते ये बंगाल के मुख्य शासक बन गए। जब ये बंगाल के मुख्य शासक बन गए तो जितने इलाके में इनका नियंत्रण था वहां से होने वाली आमदनी, ये पूरी की पूरी जो आमदनी थी वो इनके कंट्रोल में आ गई। अब जितने इलाके में इनका कब्जा था, ठीक है, यानी जितने इलाके में इनका शासन फैला हुआ था उस इलाके का शासन चलाने और आमदनी को व्यवस्थित करने का इन्हें रास्ता ढूंढना था, अर्थात नियम बनाने थे, नीतियां तैयार करनी थी जिसके तहत पूरे बंगाल का प्रशासन ये संभाल सकें। आगे बढ़ते हैं। व्यापारिक कंपनी के नाते उसे यह भी ख्याल रखना था कि वह अपनी जरूरत की चीजें खरीदती बेचती रहे, अर्थात व्यापारिक कंपनी थे तो व्यापारिक कंपनी होने के नाते इनको इस बात का भी ध्यान रखना था कि इनका व्यापार चलता रहे, जिन चीजों को यहां से खरीद रहे हैं उनको खरीदते रहे और जो बेचने का काम करें वो भी बेचते रहे, अर्थात इनका व्यापार चलता रहे। आगे कहा जा रहा है समय के साथ कंपनी को यह भी समझ में आने लगा कि उसे सावधानी के साथ आगे बढ़ना होगा। क्यों? क्योंकि बाहरी ताकत होने की वजह से उसे उन लोगों को भी शांत रखना था जो गांव देहात में पहले शासन चला चुके थे। कहने का अर्थ यह है कि जैसे जैसे समय बीता, कंपनी ने कुछ समय तक यहां पर शासन चलाया, तो कंपनी को यह बात समझ में आने लगी कि वो बाहरी ताकत है। अब चूंकि बाहरी ताकत है और यहां के जो स्थानीय लोग हैं वो पहले से यहां पर शासन चला चुके हैं, और जो लोग यहां पर पहले से शासन चला चुके हैं उनकी जनता के नजर में बहुत सम्मान है, जनता उनको आदर देती है, जनता उनकी बात मानती है, इसलिए इन्हें क्या है कि थोड़ा सा दब करके चलना होगा, ठीक है, संभल कर आगे बढ़ना होगा। ठीक, कंपनी को ये बात समझ में आने लगी कि अब उन्हें सावधानी के साथ आगे बढ़ना होगा क्योंकि बाहरी ताकत है ये, और बाहरी ताकत होने की वजह से यहां पर जो लोग पहले शासन कर चुके हैं उन्हें शांत रखना आवश्यक है। आगे बढ़ते हैं, जिनके पास अभी भी काफी ताकत और सम्मान था, अर्थात यहाँ के पुराने शासक जिसमें जमींदार भी थे, शासक भी थे, ठीक है, कई सारे लोग जो थे उन्हें शांत रखना आवश्यक था। अब जो ये लोग थे इनके पास में पहले से काफी ताकत थी और सम्मान भी था, ठीक है। ऐसे लोग जो स्थानीय सत्ता में रह चुके थे उन्हें नियंत्रित करना तो जरूरी था, लेकिन उन्हें खत्म नहीं किया जा सकता था क्योंकि ऐसे लोग पूरे के पूरे राज्य में फैले हुए थे और हर एक राज्य में पहले ना प्रशासनिक व्यवस्था अलग प्रकार की थी, ठीक है, और प्रशासनिक व्यवस्था अलग प्रकार की होने की वजह से ये जो स्थानीय लोग थे इनके पास में ताकत और सम्मान बहुत अधिक था, ठीक है, इस वजह से इनको खत्म नहीं किया जा सकता था बल्कि इनको नियंत्रित करने की आवश्यकता थी और कंपनी ने भी ऐसा ही यहां पर किया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब अगला जो हमारा टॉपिक है इस चैप्टर का वो है कंपनी की आमदनी, ठीक है। जब कंपनी बंगाल की दीवान बन गई, दीवान बनने के बाद में कंपनी की जो आमदनी थी उसके विषय में यहां पर बात की जा रही है कि कंपनी की आमदनी कैसे हुई, ठीक है, इन्होंने इसको किस तरह से कंट्रोल किया, ठीक है। पहले बिंदु में यहां पर कहा जा रहा है कंपनी दीवान बनने के बाद खुद को एक व्यापारी ही मानती थी। देखो कंपनी दीवान की बंगाल जरूर बन गई थी, सॉरी बंगाल की दीवान जरूर बन गई थी, लेकिन दीवान बनने के बाद भी ये अपने आप को एक व्यापारी ही मानते थे, एक व्यापारी की तरह ही बंगाल की दीवानी को कंट्रोल करते थे। कंपनी भारी भरकम लगान तो चाहती थी, लेकिन उसके आकलन और वसूली की कोई नियमित व्यवस्था करने में हिचकिचाती थी। यानी क्या करते थे, जब भी पॉसिबल होता था, ठीक है, तब जाकर के कर वसूल लेते थे, लेकिन कर वसूली के लिए, ये राजस्व वसूली के लिए कोई नियमित व्यवस्था तय करने में हिचकिचाते थे, कोई नियमित व्यवस्था तय नहीं करते थे। जितना हो सकता था उतना वसूलने का प्रयास करते थे, आमदनी करने का प्रयास करते थे। उसकी कोशिश यही रहती थी कि वह ज्यादा से ज्यादा राजस्व हासिल करे और कम से कम कीमत पर बढ़िया सूती और रेशमी कपड़ा खरीदे। अब भैया यहां की जनता जो थी, ठीक है, वो जो सूती और रेशमी कपड़ा बेचती थी उसी के बल पर राजस्व देती थी। और यहां के लोग क्या, जो मतलब कंपनी के लोग थे वो क्या कर रहे थे, इन्हीं लोगों से राजस्व लेते थे और उसी के बल पर इन्हीं लोगों से प्रोडक्ट खरीदते थे और उसे ले जाकर के इंग्लैंड में बेचने में लगे हुए थे। इससे हुआ क्या, इस कारण 5 साल के भीतर बंगाल में कंपनी द्वारा खरीदी जाने वाली जो चीजें थी उनका कुल मूल्य दोगुना हो गया। अर्थात अब चीजों की कीमत बढ़ने लगी, इतनी बड़ी कि हर प्रोडक्ट दोगुने दाम पर बिकने लगा। ठीक है, यहां पर हुआ क्या, कंपनी ने राजस्व वसूला, ठीक है, लेकिन राजस्व वसूलने के लिए कोई नियमित व्यवस्था नहीं बनाई। जितना हो सकता था उतना राजस्व वसूलने का प्रयास करते थे और कम से कम कीमत पर यहां से चीजों को खरीदते थे। इससे आम जनता को बहुत घाटा होने लगा। जो लोग उत्पादक गतिविधियों से जुड़े हुए थे, जो सूत का निर्माण करते थे, रेशमी कपड़ों का निर्माण करते थे, खेती करते थे, इन सभी लोगों को यहां पर घाटा पड़ने लगा। और परिस्थिति यह आ गई कि केवल 5 साल के अंदर ही हर चीज का जो दाम था वो दोगुना हो गया। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है सन 1765 से पहले कंपनी ब्रिटेन से सोना और चांदी आयात करती थी और इन चीजों के बदले यहां पर सामान खरीदती थी। हमने पिछले चैप्टर में भी इस टॉपिक को डिस्कस किया। लेकिन अब जब ये बंगाल के दीवान बन गए तो बंगाल में इकट्ठा होने वाले पैसे से ही निर्यात के लिए चीजें खरीदी जा सकती थी। अर्थात समझो बंगाल के यहां पर किसान रहते थे, ठीक है, किसान जो थे ये कंपनी को दे देते राजस्व, ठीक है, और ये जब भी राजस्व हम लोग देते हैं, टैक्स देते हैं, तो उम्मीद करते हैं कि जिसको हम टैक्स दे रहे हैं वो इस टैक्स के पैसे को हमारी बेहतरी के लिए लगाएगा, इससे हमें सुरक्षा प्रदान करेगा और हमारे लिए कार्य करेगा। लेकिन कंपनी क्या करने लगे, इस टैक्स के पैसे को इधर से लेकर के आती थी और इनके द्वारा उत्पादित वस्तुओं को खरीद करके और उन वस्तुओं को ले जाकर के विदेश में बेच करके मोटा मुनाफा कमाने लगे, ठीक है। इससे क्या है कि बंगाल में धीरे धीरे बंगाल की जो अर्थव्यवस्था थी वो संकट में आती चली गई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगले पॉइंट को डिस्कस करते हैं। अगले पॉइंट में अब यहां पर कहा जा रहा है अंग्रेजों की नीतियों से बंगाल की अर्थव्यवस्था गहरे संकट में फंसती जा रही थी, क्योंकि बंगाल में बाहर से कोई चीज आ ही नहीं रही थी। बंगाल में चीजों का उत्पादन होता था, उन्हीं लोगों से कर लेते थे और उसी कर के दम पर उन्हीं लोगों के प्रोडक्ट को खरीद के विदेश में बेच करके वो मोटी रकम कमाते थे। बंगाल के लोगों जो थे उनको घाटा ही घाटा होता जा रहा था। ये यहां पर स्थितियां ये हो गई कि यहां की अर्थव्यवस्था गहरे संकट में फंसती जा रही थी। कारीगर जो थे, जो सूत का निर्माण करते थे, रेशमी कपड़े का निर्माण करते थे, वो गांव छोड़ करके भाग रहे थे, क्योंकि उन्हें बहुत कम कीमत पर अपनी चीजें कंपनी को जबरन बेचनी पड़ती थी। अर्थात कंपनी जबरदस्ती इनके प्रोडक्ट को बहुत कम कीमत पर खरीद लेते थे। जो किसान थे वो अपना लगान नहीं चुका पा रहे थे, ठीक है। इसके अलावा कारीगरों का उत्पादन भी गिर रहा था, भाई इनके पास में इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा ही नहीं बचता था, ठीक है। पहले इन्होंने जिन जिन चीजों का निर्माण किया, ठीक है, उसके ऊपर उसको सस्ते दर पर, कम कीमत पर इन्हें बेचना है अंग्रेजों को, ठीक है, इसके ऊपर टैक्स भी देना है, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, जो गवर्नमेंट थी अर्थात जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो तो मोटे फायदे में थी, ठीक है, लेकिन यहां के लोग जो थे वो घाटे में चलते चले गए और इतने घाटे में चलते चले गए कि अगर आप देखोगे तो यहां से लोग भागने लगे थे, ठीक है। खेती चौपट होती जा रही थी, चौपट होने की दिशा में बढ़ रही थी, यानी कि बर्बादी की दिशा में बढ़ रही थी। और इसी बीच सन 1770 में, यानी कि इन्हीं 5 सालों के दौरान 1765 में बंगाल के दीवान बने और 1770 तक आते आते बंगाल में भीषण अकाल पड़ गया।
इसमें बंगाल में 1 करोड़ लोगों की मौत हो गई, जो बंगाल की आबादी का 1/3 हिस्सा था, यानी कि लगभग 33% लोग बंगाल के मर गए। और उसमें बंगाल के 33% लोग कितने थे? 1 करोड़ थे। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों ने यहां पर कर वसूलने के लिए कोई नियमित व्यवस्था नहीं बनाई, ठीक है, कम से कम कीमत पर इन लोगों के प्रोडक्ट को खरीद रहे थे और अधिक से अधिक राजस्व वसूलने का प्रयास कर रहे थे। एक तरह से मतलब कंपनी के जो लोग थे ना, इनको लूटने का प्रयास कर रहे थे, लूटने में लगे हुए थे, जितना लूट पाओ उतना लूट लो, ठीक है। इस वजह से बंगाल की अर्थव्यवस्था संकट में आ गई, यहां पर अकाल पड़ गया और 1 करोड़ से अधिक लोगों की यहां पर मौत भी हो गई। ये डेटा जो दिया जा रहा है NCERT में, मतलब 1 करोड़ लोगों का, हो सकता है कि इससे भी अधिक लोगों की मौत हुई हो, क्योंकि भाई जो आंकड़ा दिए जाते हैं, जो डेटा दिया जाता है, वो हमेशा कम दिया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। जब यहां पर ये इस तरह की परिस्थितियां हुई, ठीक है, तब अंग्रेजों को लगा कि भाई खेती में सुधार करना चाहिए, ठीक है, भाई इनको भी आमदनी करनी थी, ठीक है, अगर यहां सब कुछ नष्ट हो जाएगा तो ये आमदनी कहां से करेंगे, व्यापार कहां चलाएंगे, राज कहां करेंगे, इनको भी तो इस इलाके की संपन्नता की आवश्यकता थी। इसलिए अब इन्होंने सोचा कि खेती में सुधार की जरूरत है, क्योंकि अगर खेती में सुधार नहीं होगा तो बंगाल की अर्थव्यवस्था फिर से पैरों पर नहीं खड़ी होगी। आगे बढ़ते हैं। तो पहले बिंदु में यहां पर कहा जा रहा है कंपनी के ज्यादातर अफसरों को यह लगने लगा था कि जमीन में निवेश करना, खेती में सुधार लाना जरूरी है। एक तो जमीन में निवेश करना अर्थात मिट्टी को उपजाऊ बनाना, और दूसरा खेती में सुधार लाने की आवश्यकता है। यह काम किस तरह किया जा सकता है, इस सवाल पर 2 दशकों तक बहस चलती रही। इन्होंने सोचा कि भाई अब हमें ना खेती को सुधारने की आवश्यकता है, खेती में सुधार लाने की जरूरत है। तो ये लोग क्या करने लगे, बहस करने लगे कि हम इस तरह सुधार लाएंगे, हम उस तरह सुधार लाएंगे। और ये जो बहस चली 20 सालों तक चली, 2 दशक अर्थात 20 साल, एक दशक 10 साल का होता है, 20 सालों तक ये बहस ही करते रहे कि बंगाल में खेती को सुधारने के लिए, खेती की स्थितियों को सुधारने के लिए, बंगाल की अर्थव्यवस्था सुधारने के लिए हमें क्या करना चाहिए, समझो, ठीक है। मतलब इतनी लापरवाही तो मतलब दुश्मनों के साथ ही की जा सकती है, दुश्मन मान करके यहाँ पर चल ही रहे थे। आगे बढ़ते अगले पॉइंट में कहा जा रहा है आखिरकार कंपनी ने 1793 में, 1770 में यहां पर अकाल पड़ा और 1793 में यानी कि लगभग 23 साल के बाद में स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया। अब जो स्थायी बंदोबस्त था यह भी बहुत खतरनाक था, इसको भी समझो। जब स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया तो इस समय गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कॉर्नवालिस। कौन थे? लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है। स्थायी बंदोबस्त की शर्तों के हिसाब से राजाओं और तालुकदारों को जमींदारों के रूप में मान्यताएं दी गई, यानी कि यहां के जो राजा थे, ठीक है, अलग अलग इलाकों पर शासन का, देखो ये केवल बंगाल की ही बात नहीं रहेगी, बंगाल के आसपास के इलाकों की भी बात है, ठीक है। तो इन इलाकों में क्या किया गया कि स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया और स्थायी बंदोबस्त में क्या किया गया कि यहाँ के जो राजा थे और जो तालुकदार हुआ करते थे, यानी कि पहले प्रशासन के कार्यों को संभालने वाले जो लोग थे, इनको जमींदार के रूप में मान्यता दे दी गई। उन्हें किसानों से लगान वसूलने और कंपनी को राजस्व चुकाने का जिम्मा सौंपा गया। अब इनको ये जिम्मेदारी दे दी गई कि आपको किसानों से लगान वसूलना है और कंपनी को राजस्व चुकाना है, ठीक है। इस व्यवस्था में जमींदारों की ओर से चुकाई जाने वाली राशि स्थायी रूप से तय कर दी गई। हुआ क्या कि यहां पर कंपनी ने एक स्थायी बंदोबस्त बनाया, इसमें कंपनी ने एक स्थायी रकम तय कर दी, ठीक है। जैसे कि भाई इतना बड़ा इलाका है, इतने बड़े इलाके को इन्होंने कई पार्टों में डिवाइड किया, ठीक है, हर पार्ट का एक जमींदार बना दिया, ठीक है। मान लो इतने पार्ट का एक जमींदार है जिसका नाम है एक, ठीक है। तो इससे कहा कि आप इस इलाके में राजस्व की वसूली करोगे और हमें क्या है कि आप राजस्व चुकाओगे, यहां से लगान वसूलोगे और मैं राजस्व चुकाओगे। और जो ये जमींदार है ये कंपनी को जो राजस्व चुकाएगा उसे स्थायी रूप से तय कर दिया कि महीने के 5 लाख रुपए या फिर साल के 5 लाख रुपए या 50,000 रुपए, इस तरह से एक रकम फिक्स कर दी गई। अब जो ये रकम फिक्स की गई इसमें एक प्रावधान किया गया कि ये रकम भविष्य में कभी भी बढ़ाई नहीं जाएगी। भाई मतलब अच्छी यहां पर बात की गई कि भाई रकम कभी नहीं बढ़ाई जाएगी। क्या कहा जा रहा है इसमें, इस व्यवस्था में जमींदारों की ओर से चुकाई जाने वाली राशि स्थायी रूप से तय कर दी गई, यानी कि इसमें कभी भी बढ़ोतरी नहीं होगी, अर्थात भविष्य में कभी भी इसमें इजाफा नहीं किया जाएगा। परंतु यह शर्त केवल जमींदारों के लिए थी, ना कि किसानों के लिए। अर्थात जमींदार जो थे किसान से लगान की मांग बढ़ा सकते थे। यहां पर क्या किया गया कि कंपनी ने जमींदार जो कंपनी को राजस्व चुकाते उसको स्थायी रूप से तय कर दिया कि भाई जमींदारों को इतना राजस्व कंपनी को चुकाना है स्थायी रूप से, इसमें कभी भी बढ़ोतरी नहीं होगी। लेकिन जो किसान जमींदार को लगान देते, जो राजस्व देते, ठीक है, उसमें ढील दे दी गई कि भाई जो जमींदार हैं वो किसान से राजस्व की मांग कभी भी बढ़ा सकते हैं, कितनी भी ले सकते हैं, उसमें ढील दे दी गई। अच्छा, यहां पर क्या हुआ, जो राजस्व तय किया गया था, जो जमींदारों से राजस्व लेने की बात की गई, जितना राजस्व तय किया गया कि आपको साल में इतना राजस्व देना है या महीने में इतना राजस्व देना है, वो बहुत अधिक था। क्या कहा जा रहा है अगले पॉइंट में समझिएगा। अंग्रेजों को लगता था कि इससे उन्हें नियमित रूप से राजस्व मिलता रहेगा और जमींदारों को जमीन में सुधार के लिए खर्च करने का प्रोत्साहन मिलेगा, ठीक है। इन्हें ऐसा लगा कि भाई हमने ये नियम बना दिया है, अब हमें नियमित रूप से राजस्व मिलेगा, क्योंकि राजस्व देने का काम हो गया जमींदारों का, ठीक है। और जमींदारों को जब यहां पर फायदा होगा, ठीक है, तो जमींदार भी जमीन में सुधार करने का काम करेंगे, ठीक है। इन्होंने कहा, सोचा कि भाई जमींदार बहुत अच्छे लोग हैं, वो ऐसा यहां पर करेंगे, ठीक है। उन्हें लगता था कि राज्य की ओर से राजस्व की मांग बढ़ने वाली नहीं है। अंग्रेजों को ऐसा लगा कि भाई हम राज्य की ओर से तो राजस्व की मांग बढ़ाएंगे नहीं, इसलिए जमींदार बढ़ते उत्पादन के साथ में फायदे में रहेंगे और जमीन सुधार पर ध्यान देंगे जिससे उत्पादन बढ़ेगा। लेकिन यहां पर भी आता है ट्विस्ट। इसमें समस्या थी, क्या समस्या थी, समस्या को समझो, ठीक है। तो पहले बिंदु में यहां पर कहा जा रहा है कंपनी के अफसरों ने पाया कि अभी भी जमींदार जो हैं जमीन में सुधार के लिए खर्च नहीं कर रहे, ठीक है। कंपनी के अफसरों ने पाया कि कुछ समय बीत गया, ठीक है, 2-3 साल बीते, लेकिन जो जमींदार हैं वो जमीन को बेहतर बनाने के लिए कोई भी खर्चा नहीं कर रहे। असल में स्थायी बंदोबस्त के तहत जो कंपनी द्वारा रकम तय की गई थी, जो राजस्व तय किया गया था, वो इतना उच्च राजस्व था कि भाई जो जमींदार थे उनको राजस्व चुकाने में भारी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा था, बहुत भारी परेशानियां हो रही थी, यानी कि बहुत अधिक राजस्व तय कर दिया गया था। उच्च राजस्व के कारण जमींदारों को भारी परेशानियां हो रही थी। जो जमींदार राजस्व चुकाने में विफल हो जाते थे उन्हें उनकी जमींदारी छीन ली जाती थी। अब भैया जिस जमींदार को थोड़ा बहुत फायदा होता था वो उस फायदे के पैसे को रिजर्व में रखता था कि अगले साल अगर घाटा हुआ तो हम राजस्व तो दे पाएंगे। वो जमींदार जमीन की बेहतरी पर ध्यान ही नहीं देता था। कई जमींदारों को कंपनी ने ऑलरेडी नीलाम कर दिया था, ठीक है, जिसने अधिक पैसे दिए उसको दे दिया, ठीक है। हुआ यहाँ पर क्या कि स्थायी बंदोबस्त के तहत कंपनी द्वारा जो रकम तय की गई थी वो भविष्य को ध्यान में रखते तय की गई थी कि भैया आगे हम रकम को तो बढ़ाएंगे नहीं, तो इतनी रकम तय करें कि भविष्य में जब महंगाई बढ़े, ठीक है, उत्पादन बढ़े, तो वो हमारे लेवल पर ही रहे। इस हिसाब से इन्होंने उच्च राजस्व तय किया था और ये इतना अधिक राजस्व था कि जो जमींदार थे वो इसे चुका नहीं पा रहे थे। कई सारे जमींदारों की जमींदारियां छीन ली गई थी, इनकी जो जमींदारी थी उसको नीलाम कर दिया गया था। आगे बढ़ते हैं। अब जब इनकी जमींदारियां ही जा रही हैं तो ये जमीन के सुधार के लिए क्या खर्च करेंगे। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है 19वीं सदी के पहले दशक तक हालात बदल चुके थे, यानी कि 1910 तक आते आते जो हालात थे वो बदल चुके थे। बाजारों की कीमतें बढ़ी थी और धीरे धीरे खेती का विस्तार होने लगा। काफी समय हो गया, क्योंकि अगर हम स्थायी बंदोबस्त को लागू करने का समय देखें तो आपको 1793 देखने को मिलता है, लगभग यहां पर 20 साल का समय बीता, ठीक है। और इन 20 सालों के अंदर क्या है कि परिस्थितियां बदली। 19वीं सदी के पहले दशक तक हालात बदल गए, ठीक है। बाजारों में कीमतें बढ़ने लगी और धीरे धीरे खेती में भी खेती का भी विस्तार होने लगा, ठीक है। इससे जमींदारों की आमदनी में तो सुधार आया, लेकिन कंपनी को कोई फायदा नहीं हुआ, ठीक है। अब कंपनी वाले बैठे व्यापारी, ठीक है, और व्यापारी लोग हमेशा लालच देकर काम करते हैं। आपने देखा नहीं जियो का, ठीक है, पहले फ्री में डेटा दिया, ठीक है, पहले कहा free Jio free Jio free Jio, जब लोगों ने ले लिया तो रिचार्ज रख दिया, ठीक है, और उसके बाद में कहा फ्री 5G free 5G। अब जब फ्री 5G लोगों ने यूज कर लिया तो इसका रिचार्ज इतना बढ़ा दिया कि मतलब आम लोग उसका रिचार्ज ही नहीं करवा सकते। इसी तरह से इन्होंने भी यहां पर किया, इन्होंने कहा कि भाई स्थायी बंदोबस्त कि कभी भी इसमें हम इजाफा नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन जब 19वीं शताब्दी तक आते आते परिस्थितियां बदल गईं, अब कंपनी को इससे कोई फायदा नहीं हो रहा था, जो जमींदार थे इनको फायदा हो रहा था, तो कंपनी भी यहां पर सोचने लगी कि कोई दिमाग लगाया जाए, ठीक है, अभी हम आगे समझेंगे, ठीक है। सुधार आया लेकिन कंपनी को कोई फायदा नहीं हुआ, क्योंकि कंपनी हमेशा के लिए राजस्व तय कर चुकी थी, लेकिन जमींदारों को जमीन की बेहतरी में कोई दिलचस्पी नहीं थी। अब यहां पर क्या था कि जो जमींदार बचे रहे, काफी सारे जमींदारों की जमींदारी जो थी वो ऑलरेडी नीलाम की जा चुकी थी, लेकिन जो जमींदार बचे रहे, ठीक है, उनको फायदा यहां पर होने लगा।
फायदा होने लगा, इसके बाद भी इन्होंने जमीन की बेहतरी के लिए कोई भी दिलचस्पी नहीं दिखाई, अर्थात इन्होंने जमीन की बेहतरी के लिए कोई काम नहीं किया, ठीक है। कई जमींदार बंदोबस्त के शुरुआती सालों में ही अपनी जमीन गंवा चुके थे। जो बचे रहे वे बिना परेशानी और निवेश के आमदनी की उम्मीद में बैठे हुए थे। उन्हें लगा कि अब मुसीबत का समय गया, ठीक है, और अब पैसा आ रहा है उसे जमा करते चलो, ठीक है, अब आनंद लो, ठीक है, अब आमदनी की उम्मीद में वो बैठे थे। अब उन्होंने मतलब क्या है ना कि मेहनत करके आगे बढ़ने का काम ही नहीं किया, ठीक है, वो आराम से बैठ करके पैसा इकट्ठे करने में लग गए। जब तक जमींदार किसान को जमीन देकर उनसे लगान वसूल सकते थे, उन्हें जमीन में सुधार की परवाह नहीं थी, ठीक है। अब क्या था ना कि जमीन, जैसे कि इस इलाके की जमीन है, ठीक है, इस इलाके में 100 किसान हैं जो रह करके पूरी जमीन को आपस में ले लेते हैं और लेने के बाद में यहाँ से फसल उगाते हैं और राजस्व देते हैं। अब देखिए क्या है कि मान लो कि एक किसान है जिसकी फसल से उत्पादन कम हुआ, वो राजस्व नहीं दे पाए, तो जमींदार कहते थे इससे जमीन छीन कर दूसरे को दे दो, और दूसरे लोग जमीन लेने के लिए बैठे रहते थे जो बड़े बड़े किसान थे। तो जब तक किसानों को जमीन देकर के ये लगान वसूल सकते थे तब तक इन्होंने जमीन के सुधार में कोई भी काम नहीं किया, इनको इसकी परवाह ही नहीं थी, क्योंकि एक नहीं तो दूसरा किसान बैठा है जमीन लेने के लिए, ठीक है, बैठे। इसी तरह से आज भी अगर आप देखो जो प्राइवेट कंपनियां हैं, कई सारे प्राइवेट स्कूल्स में अगर आप देखोगे जो स्थानीय तौर पर चलते हैं, उनमें बहुत ही कम फीस, कम सैलरी देकर के टीचर्स को रखा जाता है, 7,000, 8,000, 10,000। आज के टाइम पर ये कोई सैलरी है? अगर आप शहर में रह रहे हो तो महीने का खर्चा आपका हो जाता है, किराए पर रह रहे हो 10,000, ठीक है, और अगर आप मतलब अच्छा खासा जीवन जी रहे हो तो भी 10,000 खर्चा हो जाता है। और यहाँ पर पता है इन लोगों को कम वेतन क्यों दिया जाता है? क्योंकि कंपटीशन इतना अधिक है, काम करना है तो करो, नहीं तो जाओ, दूसरा आने को बैठा है, दूसरा टीचर पढ़ाएगा, ठीक है, ऐसा होने के लिए तैयार है। इस वजह से यही चीज पहले भी थी, ठीक है, कि अगर आपको खेती करनी है तो करो, इतना लगान हम लेंगे, लगान नहीं दे पाओगे आपसे जमीन छीन कर दूसरे को दे देंगे, ठीक है। तो यहां पर ये चीजें पहले भी चल रही थी और आज भी हमें देखने को मिलती। ऐसा ही कई सारी फैक्ट्रियों में भी होता है, फैक्ट्रियों में मजदूरों को बहुत कम वेतन आज भी दिया जाता है, ठीक है, और अगर आपको काम नहीं करना है तो निकलो यहां से, भागो, ठीक है, कोई और व्यक्ति बैठा है जो तुम्हारी जगह पर आकर काम करेगा। तो यही चीजें पहले भी चल रही थी और आज भी चल रही हैं। अगले पॉइंट में अगर हम देखें तो दूसरी तरफ गांव में किसानों की यह व्यवस्था, किसानों को यह व्यवस्था बहुत दमनकारी दिखाई दी। अब जो किसान थे उनको किसी तरफ से फायदा नहीं था, ठीक है, जो चीजें थी उनको सस्ते दर पर अंग्रेज खरीदने में ही लगे हुए थे, ठीक है, और माना कि बाजारों में कीमतें बढ़ी थी, किसानों को फायदा होने लगा था, लेकिन किसानों की आमदनी के स्रोत क्या थे? मुख्य रूप से खेती, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम देखें, खेती के अलावा पहले फैक्ट्रियां तो थी नहीं, ठीक है, आप ऑनलाइन काम कर नहीं सकते थे, सरकारी नौकरी थोड़ी बहुत निकलती होंगी, अंग्रेजों ने मतलब जो जॉब दे रखी थी वहां पर लोग काम कर सकते थे। अब उस समय काम भी बहुत हुआ करते थे, शादी करना है, बीमारी होना है, फसल में भी भाई आपदा आ गई तो फसल का उतना अधिक उत्पादन नहीं हो पाता था और लगान बढ़ता ही जा रहा था। तो गाँव में जो किसान थे, किसानों को ये जो व्यवस्था थी दमनकारी दिखाई दी, ठीक है। किसानों को जो लगान चुकाना था वो बहुत ज्यादा था और जमीन पर उनका अधिकार भी सुरक्षित नहीं था कि भाई जमीन पर अगर अधिकार सुरक्षित हो तो हम जमीन को और बेहतर कर लें, ठीक है, भाई अगर अधिकार सुरक्षित रहेगा तो जमीन को हम और बढ़िया बना लेंगे, लेकिन अधिकार भी सुरक्षित नहीं था। उर्वरक चीजें डालकर, खाद डाल देंगे, गोबर डाल करके सुरक्षित जमीन को अच्छा बनाना चाहें तो जब भाई पता चले कि भाई आज हम राजस्व नहीं चुका पाए तो कल आकर के जमींदार ने उस जमीन को किसी और को दे दिया। मान लेते कि हमने जमीन को अच्छा बना लिया उर्वरक चीजें डाल करके और राजस्व भी चुका पा रहे हैं, तो जमींदार ने देखा कि भाई ये जमीन अच्छी है, यहां से उत्पादन अधिक होने लगा, उसका लगान ही बढ़ा दिया, ठीक है, जो अधिक लगान देगा उसको हम जमीन दे देंगे। तो इस वजह से किसान भी जमीन की बेहतरी के लिए काम नहीं कर पा रहे थे। लगान चुकाने के लिए अक्सर महाजन से कर्ज लेना पड़ता था, यानी कि ऐसे लोग जो कर्ज पर पैसा देते थे, ठीक है, इन लोगों से कर्ज लेना पड़ता था। अगर वह लगान नहीं चुका पाता था तो उसकी पुश्तैनी जमीन से उसे बेदखल कर दिया जाता था। अब यहां पर क्या ना कि बहुत ही किसानों के लिए दर्दनाक स्थितियां हमें देखने को मिलती हैं। तो इस प्रकार का शासन अंग्रेजों के टाइम पीरियड में गांव देहात के क्षेत्रों में चलता था। जब इस तरह की चीजें हुई और अंग्रेजों, एक चीज और भी हमने यहां पर आपको बताई कि जब 19वीं सदी में हालात बदले तो अंग्रेजों को इससे कोई फायदा नहीं हो रहा था। अंग्रेज भी सोचने में लगे थे क्या करें क्या करें कि फायदा हो फायदा हो। तो अंग्रेजों ने अब यहां पर एक नई व्यवस्था लागू करने का मन बना लिया, ठीक है। कैसे नई व्यवस्था लागू की गई इसको भी यहां पर समझो। तो पहले बिंदु में यहां पर कहा जा रहा है 19वीं सदी की शुरुआत में कंपनी के अधिकारियों को यह महसूस हुआ कि राजस्व व्यवस्था में बदलाव आवश्यक है, ठीक है। स्थायी रूप से राजस्व तय करने से कंपनी के शासन और व्यापार के खर्चों को पूरा करना मुश्किल हो रहा था। अब क्या है कि परिस्थितियां बदल चुकी थी, महंगाई बढ़ चुकी थी, ठीक है, हालात बदल चुके थे, तो कंपनी को शासन संभालना और व्यापार के खर्चों को पूरा करना मुश्किल हो रहा था, क्योंकि जो राजस्व इनको मिल रहा था वो कम था, ठीक है, इसलिए इनको मुश्किलें आ रही थी। पहले तो मजे में थे, पूरा का पूरा पैसा जमा करने में लगे हुए हैं, कमाई आ रही, कमाई कमाई खाने में लगे हुए हैं, ठीक है, लेकिन अब जो है अब परिस्थितियां बदल गई, तो अब इनको अपने खर्चे उठाना ही मुश्किल पड़ रहा था। और जो इन्होंने स्थायी बंदोबस्त लागू किया था उसके हिसाब से इसमें ये पैसा बढ़ा भी नहीं सकते थे। तो अब इन्होंने कहा कि इस स्थायी बंदोबस्त को ही हटा देते, उठाकर फेंक देते और एक नई व्यवस्था लागू करते हैं, ठीक है। तो नई व्यवस्था लागू करने के लिए इन्होंने यहां पर क्या किया उसको अब यहां पर समझिएगा, इरेज कर लेते हैं एक मिनट। हाँ, अगले पॉइंट में कहा जा रहा है सन 1822 में हॉल्ट मैकेंजी ने बंगाल प्रेसिडेंसी में उत्तर पश्चिमी प्रांतों के लिए एक नई व्यवस्था लागू की। उत्तर पश्चिमी जो प्रांतों की यहाँ पर बात की जा रही है, आज के टाइम पर कुछ कुछ इलाके हमारे उत्तर प्रदेश के इलाकों में देखने को मिलते हैं, ठीक है। यहाँ की जो जमीन थी थोड़ी सी ज्यादा उपजाऊ थी और यहाँ पर उत्पादन भी अच्छा खासा होता था, ठीक है। तो हॉल्ट मैकेंजी नाम के एक व्यक्ति थे, इन्होंने 1822 में बंगाल प्रेसिडेंसी के उत्तर पश्चिमी प्रांतों के लिए एक नई व्यवस्था लागू करने का निर्णय लिया। मैकेंजी का मानना था कि उत्तर भारतीय समाज में गांव एक महत्वपूर्ण सामाजिक संस्था, इनका मानना था कि जो गांव हैं, ठीक है, वो एक महत्वपूर्ण सामाजिक संस्था है। और आज भी अगर आप देखोगे तो कई सारे गांव आपको ऐसे देखने को मिलेंगे जो मुख्य रूप से क्या है कि मीटिंग्स के जरिए निर्णय लेते हैं, ठीक है, कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। गांव संगठित होकर के रहते हैं। और पहले ना गांव में बहुत संगठन हुआ करता था। अगर गांव के किसी एक व्यक्ति के ऊपर मुसीबत आती थी तो पूरा का पूरा गांव जाकर के उसका मुसीबत का सामना करता था, ठीक है। गांव के एक व्यक्ति के ऊपर मुसीबत अर्थात पूरे गांव पर मुसीबत, ऐसे संगठन में रहते थे, ठीक है। तो हॉल्ट मैकेंजी का मानना यह था कि उत्तर भारतीय समाज में जो गांव है ये एक महत्वपूर्ण सामाजिक संस्था के रूप में है जिसे संरक्षित किया जाना चाहिए। इसके तहत कलेक्टरों ने गांव का दौरा कर जमीन की जांच की, खेतों को मापा और विभिन्न समूहों के रीति रिवाजों को दर्ज किया। इन्होंने क्या किया, गांव-गांव गए कलेक्टर लोग, ठीक है, आज के टाइम पर वही डीएम एसडीएम, ठीक है, डीएम लोग, ठीक है, कलेक्टर, तो ये गांव-गांव गए, गांव जाने के बाद वहां का दौरा किया, मतलब गांव का दौरा किया, वहां की जो जमीन थी उसकी जांच की कि यहां से कितना उत्पादन हो सकता है, ठीक है। फिर खेतों की नपाई की गई, कितने बड़े बड़े खेत हैं, किसके पास कितने खेत हैं, और विभिन्न समूह जो गाँव में रहते थे उनके रीति रिवाजों को भी नोट किया गया कि यहां पर इस प्रकार के रीति रिवाजों को अपनाया जाता है। इस प्रक्रिया के माध्यम से हर गांव या ग्राम समूह, जिसे महाल कहा जाता है उस टाइम पर ग्राम समूह को महाल कहते थे। प्रश्न आ जाता है कि महाल का शाब्दिक अर्थ क्या है, तो ग्राम समूह को महाल कहा जाता था, ठीक है। तो इस प्रक्रिया के माध्यम से गांव या फिर ग्राम समूह से वसूल होने वाले राजस्व का एक अनुमान लगाया गया कि यहाँ की जमीन ऐसी है, यहाँ पर इतनी जमीन है, यहाँ के रीति रिवाज ऐसे, यहाँ पर इन चीजों का उत्पादन किया जाता है, तो इस इलाके से हम इतना राजस्व वसूल सकते हैं। समझो सन 1765 में, ठीक है, सन 1765 में ये बंगाल के दीवान बन गए थे, ठीक है, और 1822 में जाकर के इन्होंने यहां पर जांच करवाई, ठीक है, दौरा किया और एक क्या किया, जांच करवाई और उसके माध्यम से लगान तय करने का निर्णय लिया। अभी तक क्या है ना कि ये अपने व्यापार में ही लगे हुए थे, ठीक है, ये बाकी चीजों को संभालते थे। पहले इन्होंने क्या किया कि भाई जितना हो सके राजस्व वसूलो, इस तरह की नीति अपनाई। फिर क्या है कि स्थायी बंदोबस्त लागू कर दिया। अभी भी इन्होंने इलाकों का सर्वेक्षण नहीं करवाया और सर्वेक्षण के माध्यम से राजस्व लागू करने का निर्णय लिया, यानी कि जनता के लिए काम नहीं किया। 1822 में आकर के इन्होंने ये काम किया, यानी कि इतने लंबे समय के बाद में, ठीक है, ये काम किया, जांच करवाई और जांच के हिसाब से राजस्व का अनुमान लगाया गया। इस राजस्व को स्थायी रूप से तय नहीं किया गया, बल्कि उसमें समय समय पर संशोधन की गुंजाइश रखी गई कि भैया अगर मतलब परिस्थितियां बदलती हैं तो बदलती परिस्थितियों के साथ में राजस्व में भी संशोधन किया जा सके, इसमें यह बात रखी गई। राजस्व इकट्ठा करने और उसे कंपनी को अदा करने का जिम्मा जमींदारों की बजाय अब गांव के मुखिया को सौंप दिया गया। अभी तक क्या था, अगर आप इससे पहली वाली व्यवस्था में देखोगे स्थायी बंदोबस्त में, तो उसमें जमींदारों को यह काम सौंपा गया था, कुछ जमींदार बनाए गए और उनको यह काम सौंपा गया। लेकिन अब क्या किया गया, जमींदारों की बजाय जो गांव का मुखिया होता था, आज के टाइम पर जो प्रधान होते, ठीक है, इनको यह काम दिया गया कि आप पूरे गांव से राजस्व को वसूलोगे और कंपनी को राजस्व सौंपोगे, ठीक है। इस व्यवस्था को महालवारी बंदोबस्त नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया? महालवारी बंदोबस्त दिया गया, ठीक है। जो महाल शब्द का यहां पर प्रयोग किया गया, तो महाल का शाब्दिक अर्थ होता है ब्रिटिश राजस्व दस्तावेजों में महाल एक राजस्व इकाई थी। यह एक गांव या गांव का एक समूह हो सकता था जिसे आप ग्राम समूह कहते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मतलब कहने का यह कि ब्रिटिश राजस्व दस्तावेज जो हमें देखने को मिलते हैं उस समय के, उसमें ऐसे ऐसे केंद्र जहां से राजस्व वसूला जाता था, केंद्र, ठीक है, चाहे वो एक गांव हो या फिर गांव का समूह क्यों ना हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद यहां पर एक और व्यवस्था अस्तित्व में आई जिसे मुनरो व्यवस्था कहा गया। तो भाई इसको भी डिस्कस करते हैं कि मुनरो व्यवस्था में क्या प्रावधान किए गए थे एंड क्या ये व्यवस्था जनता के लिए यानी कि किसानों के लिए लाभकारी थी या नहीं थी, ठीक है। तो मुनरो व्यवस्था हमारी हेडिंग है एंड सबसे पहले बिंदु में यहां पर कहा जा रहा है ब्रिटिश नियंत्रण वाले दक्षिण भारतीय इलाके में स्थायी बंदोबस्त की जगह नई व्यवस्था अपनाने का प्रयास किया जाने लगा। अब जैसे हमने देखा था कि स्थायी बंदोबस्त की बंगाल साइड में प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिल रही थी, यही प्रॉब्लम जहां जहां पर इस व्यवस्था को लागू किया गया था हर जगह पर देखने को मिल रही थी, ठीक है। यही प्रॉब्लम्स कहां पर दक्षिण भारतीय इलाकों में भी देखने को मिली। वहां जो नई व्यवस्था विकसित हुई उसे रैयतवार का नाम दिया गया है, रैयतवार या फिर रैयतवारी का नाम दिया गया था। कैप्टन अलेक्जेंडर रीड, इन्होंने टीपू सुल्तान के साथ चले युद्धों के बाद कंपनी द्वारा कब्जे में लिए गए कुछ इलाकों में इस व्यवस्था को आजमा कर देख लिया था। यानी कहने का अर्थ यह कि जब टीपू सुल्तान के साथ में युद्ध हुआ था, युद्ध के बाद में जिस इलाके पर इन ईस्ट इंडिया कंपनी के लोगों ने अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया था वहां पर रैयत बार को या फिर रैयतवारी, दोनों एक ही व्यवस्था, ठीक है, अलग अलग नाम है, नाम दो दे दिए गए, एक ही व्यवस्था, ठीक है। तो इस व्यवस्था को आजमा कर देखा गया था, लागू की गई थी और आजमा कर इस व्यवस्था को देखा गया था। थॉमस मुनरो ने इस व्यवस्था को विकसित किया था, इसलिए इसे मुनरो व्यवस्था भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? मुनरो व्यवस्था। धीरे धीरे पूरे दक्षिण भारत में यही व्यवस्था लागू कर दी गई थी फिर, ठीक है। अब जब इसे आजमा कर देखा गया होगा तो इसके अच्छे परिणाम देखने को मिले होंगे इन लोगों को, ठीक है, और फिर इन्होंने ये व्यवस्था पूरे दक्षिण भारत में लागू कर दी। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है रैयतवारी व्यवस्था मुख्य रूप से दक्षिण भारतीय क्षेत्रों में लागू की गई थी, ये उत्तर भारतीय क्षेत्रों में लागू नहीं की गई थी। उस समय ये व्यवस्था दक्षिण भारतीय क्षेत्रों में देखने को मिलती थी। रीड और मुनरो का मानना था कि दक्षिण में परंपरागत जमींदार नहीं थे। इनका कहना था ये कि भाई जैसे हम उत्तर भारत में देखते हैं कि जमींदार हमें जमींदारों की भरमार देखने को मिलती है, ठीक है, हर जगह जमींदार थे। इस तरह के दक्षिण भारत में आपको जमींदार देखने को नहीं मिलते थे। इसलिए उनका तर्क ये था कि सीधे किसानों से ही बंदोबस्त करना चाहिए जो पीढ़ियों से जमीन पर खेती करते आ रहे हैं, ठीक है। अगर आपने क्लास 6 की, क्लास 7 के NCERT को बारीकी से पढ़ा तो आपको इस बात का अंदाजा होगा कि जमींदार जो थे दक्षिण भारत में आपको ना के बराबर देखने को मिलते थे, ठीक है। यहां पर जमींदार थे नहीं, ठीक है। इसीलिए यहां पर जो अंग्रेज आए इन्होंने भी डायरेक्ट किसानों से बंदोबस्त करना उचित समझा। राजस्व का आकलन किया गया, ठीक है। राजस्व आकलन से पहले उनके खेतों का सावधानी पूर्वक और अलग से सर्वेक्षण किया जाना चाहिए। जो ये मुनरो व्यवस्था जब विकसित की गई तो इसमें इस बात का प्रावधान किया गया कि पहले जब भी राजस्व का आकलन किया जाएगा तो उससे पहले खेत को सावधानी पूर्वक आप उसका सर्वेक्षण करोगे, ठीक है, और अलग से उसकी जांच भी करोगे। इसके बाद में ही आप राजस्व तय करोगे, ठीक है। और हर किसान से यहां पर बंदोबस्त किया गया था, किसानों से डायरेक्ट बंदोबस्त किया गया था। अच्छा, यहां पर दो चीजें समझिएगा, एक तो इस व्यवस्था को विकसित किया था थॉमस मुनरो ने, ठीक है, इसलिए इस व्यवस्था को नाम दे दिया गया मुनरो व्यवस्था, ठीक है। और दूसरा यहां पर अगर आप देखोगे तो इस व्यवस्था में सीधे चूंकि किसानों से बंदोबस्त किया गया था और किसानों को उस समय रैयत कहा जाता था, क्या, रैयत, ठीक है, इसलिए इस व्यवस्था को रैयतवार या फिर रैयतवारी व्यवस्था भी नाम दिया गया। याद रखना, इस व्यवस्था को दो नाम से जाना जाता है, एक रैयत बार या फिर रैयतवारी और दूसरा मुनरो व्यवस्था। इस व्यवस्था में प्रावधान क्या था कि डायरेक्ट किसानों से बंदोबस्त इसमें होता था, ठीक है। इस व्यवस्था को मुख्य रूप से कहां पर लागू किया गया था? दक्षिण भारतीय क्षेत्रों में लागू किया गया था, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पर मुख्य रूप से परंपरागत जमींदार नहीं थे। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इन तीनों व्यवस्थाओं के जो प्रभाव हमें देखने को मिलते हैं उसको भी यहां पर दिया जा रहा है, ठीक है। तो अगली हेडिंग है सब कुछ ठीक नहीं था। तीन व्यवस्थाएं लागू की गई, ठीक है। इन तीनों व्यवस्थाओं के अगर परिणाम देखने को मिले तो आम जनता के लिए, ठीक है, जो किसान थे उनके लिए परिणाम लाभकारी कोई भी व्यवस्था में नहीं थे। क्यों, इसको समझो। नई व्यवस्था लागू करने के कुछ ही वर्षों में समस्याएं दिखाई देने लगी। राजस्व अधिकारियों ने अधिक राजस्व तय कर दिया था जिससे किसान इसे चुका नहीं पा रहे थे। तीनों ही व्यवस्थाओं में क्या किया गया था कि जो राजस्व तय किया गया था वो बहुत अधिक तय किया गया था। हम स्थायी बंदोबस्त में ऑलरेडी देख चुके हैं। फिर इसके बाद में जो अन्य दो व्यवस्थाएं आई इसमें भी इसी तरह से अधिक राजस्व तय किया गया और इस राजस्व को किसान चुका नहीं पा रहे थे। अब जब किसान राजस्व चुका नहीं पा रहे थे तो वो गांव छोड़ करके भागने लगे। कई क्षेत्रों में गांव वीरान हो गए, पूरे के पूरे गांव को खाली कर दिया गया, ठीक, गांव छोड़कर लोग भाग गए, ठीक है। इतनी बुरी स्थिति पैदा हो गई थी। अधिकारियों को उम्मीद थी कि नई व्यवस्था किसानों को संपन्न बनाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। जो नई व्यवस्थाएं आई ये भी दमनकारी व्यवस्था साबित हुई और लोग गांव छोड़कर भागने लगे। अगर गांव छोड़कर नहीं भागेंगे, अंग्रेज आएंगे कर वसूलने के लिए और वो तो तोप लगाकर उड़ाने की बात करते थे, ठीक है, वो तो मतलब क्या कहें कि मार डालने की बात करते थे, बहुत ही बर्बरता के साथ में काम कर, 2 गुना लगा लेंगे, 3 गुना लगा लेंगे, ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे, और करके भी दिखाते थे, ठीक है। तो लोग क्या है कि इससे अच्छा कि अंग्रेजों के हाथों मारे जाएं, खुद ही गांव छोड़कर भाग जाएं, इस नियम को अपनाते थे, ठीक है। अब हमारी अगली हेडिंग है यूरोप के लिए फसलें। हमने यहां तक देख लिया कि इनकी जो शासन व्यवस्था रही, ठीक है, विशेष रूप से कर वसूलने के क्षेत्र में, वो जनता के लिए लाभकारी बिल्कुल भी नहीं थी। अंग्रेजों के लिए बहुत अच्छी थी, ये मोटी रकम अपनी जमा करते थे, लेकिन आम जनता इसमें मरती थी। अब हमारी यहां पर आगे बात करनी है जो ये फसल यहां पर करवाते थे उसमें इनकी क्या नीतियां रही, ठीक है। अगली हेडिंग है यूरोप के लिए फसलें, ठीक है। इसमें कहा जा रहा है अंग्रेजों ने यह भी महसूस किया कि ग्रामीण इलाके न केवल राजस्व प्रदान कर सकते हैं बल्कि यहां यूरोप की जरूरत के हिसाब से सही फसलें भी पैदा की जा सकती हैं। अंग्रेजों ने ऐसा महसूस किया कि भाई ये जो हमारे देश के ग्रामीण इलाके हैं, यहाँ से हम राजस्व तो वसूल ही सकते हैं, इसके साथ ही साथ हम अपनी मन मर्जी के मुताबिक भी फसल करवा सकते हैं जिसे हम यूरोप में ले जाकर बेच सकें। ठीक है, 18वीं सदी के आखिर तक कंपनी ने अफीम और नील की खेती पर पूरा जोर लगा दिया। ठीक है, एक तो अफीम की खेती करवाने लगे जो आज के टाइम पर मतलब आप ऐसे नहीं कर सकते, परमिशन लेनी के लिए पड़ती उसके लिए, और नील की खेती, जो नील की खेती थी ये बहुत खतरनाक थी। इस खेती की वजह से जमीन की पूरी उर्वरता एक ही बार में चली जाती थी। आगे चलकर के नील विद्रोह भी हुआ, जिसको आज के चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, इसके बाद में क्या हुआ, हाँ, इन्होंने इसके ऊपर पूरा जोर लगा दिया। इसके बाद लगभग 150 साल तक अंग्रेज देश के विभिन्न भागों में किसी न किसी फसल के लिए किसानों को मजबूर करते रहे। ठीक है, ये क्या करते रहे कि भाई ये फसल करो नहीं तो ऐसा होगा वैसा होगा। ठीक है, तो फसल करवाने के लिए किसानों को मजबूर करते रहे 150 सालों तक। ठीक है, 18वीं सदी के आखिरी तक कंपनी ने यहां पर फसल करवाना शुरू कर दिया और फिर 150 साल तक मजबूर करते रहे। बंगाल में पटसन, संयुक्त प्रांत में गन्ना, महाराष्ट्र व पंजाब में कपास और असम में चाय, पंजाब में गेहूं, मद्रास में चावल, अलग अलग इलाके के क्लाइमेट के हिसाब से वहां पर फसलें करवाने लगे। वहां की जमीन कैसी है, कौन सी फसल हो सकती है, इन चीजों का ध्यान में रखते हुए ये यहां पर बड़े पैमाने पर यूरोप की जरूरत के हिसाब से फसलें करवाने लगे। भारत की जरूरत को इन्होंने ध्यान में नहीं रखा। ठीक है, यूरोप की जरूरत, व्यापारी थे भाई, ठीक है, तो व्यापार तो भूल ही नहीं सकते थे। ठीक है, व्यापारिक उद्देश्य से इन्होंने यहां पर कब्जा किया था, तो वो इन्होंने इसका 100% यूज करके दिखाया। ठीक है, अगली हेडिंग है भारतीय नील की मांग क्यों होती है। अच्छा, नील जो है ये एक प्रकार का पौधा हुआ करता था जिससे नीला रंग बनाया जाता था और नील की खेती भारत में अंग्रेजों ने बहुत बड़े पैमाने पर करवाई थी और इस खेती के कई सारे दुष्प्रभाव हुए थे, जिसकी वजह से आगे चल करके सन 1859 में नील विद्रोह हुआ था। इस नील विद्रोह के विषय में भी आज के चैप्टर में अब हम यहां पर डिस्कस करेंगे, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले बिंदु में यहां पर कहा जा रहा है नीला रंग जो 19वीं सदी के ब्रिटेन के कलाकार जिनका नाम है विलियम मॉरिस, इनके छापों में इस्तेमाल होता था, नील नामक पौधे से निकाला जाता था। उस समय भारत नील का सबसे बड़ा स्रोत था। संभवतः यह रंग भारत में उगने वाले नील के पौधे से ही तैयार किया गया था। अब समझो इस चीज को, देखो यहां पर जो हमने एग्जाम्पल रखा है 19वीं सदी का, ये हमने ऐसे ही एग्जाम्पल रख लिया, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, याद करना है तो करो, नहीं करना है मत रखो। ठीक है, ये एक प्रकार के एक कवि थे और कलाकार भी थे विलियम मॉरिस, जो कि अपनी कलाओं को बनाने के लिए, अपने छापों को तैयार करने के लिए नीले रंग का उपयोग करते थे और वो नीला रंग जो नील नामक पौधे से बनता था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहां पर एक चीज समझो, जो नीला रंग था उस समय दो पौधे से बनाया जाता था। एक था आपका नील नाम का पौधा, ठीक है, इस पौधे को ही नील कहा जाता था, ठीक है, और एक था आपका बोर्ड नाम का पौधा। जो बोर्ड नाम का पौधा था इससे जो रंग बनाया जाता था वो बेजान और फीका था, लेकिन नील नाम के पौधे से जो रंग बनाया जाता था वो चमकदार नीला रंग बनता था। ठीक है, तो नीला रंग नील नाम के पौधे से निकाला जाता था उस समय, यानी कि 19वीं सदी के तक, अगर 19वीं सदी के आसपास अगर आप देखोगे तो भारत नील का सबसे बड़ा स्रोत था। ठीक है, और संभवतः जो मॉरिस ने जिन रंगों का प्रयोग किया है उन रंगों को बनाने के लिए भारतीय नील के पौधों का ही प्रयोग किया गया था।
अगले पॉइंट में कहा जा रहा है नील का पौधा मुख्य रूप से उष्णकटिबंधीय इलाकों में उगता है और भारत में आपको उष्णकटिबंधीय इलाके देखने को मिलते हैं और इन्हीं इलाकों में ये नील नाम के पौधे की खेती अंग्रेजों ने बहुत बड़े पैमाने पर करवाई थी। 13वीं सदी तक इटली, फ्रांस, ब्रिटेन के कपड़ा उत्पादक कपड़े की रंगाई के लिए भारतीय नील का इस्तेमाल कर रहे थे। अच्छा, यहां पर एक चीज समझो, अगर आपने क्लास 7 की NCERT पढ़ी है तो आपको पता होगा कि 13वीं सदी में, 12वीं सदी में, 14वीं सदी में भारत का व्यापार दुनिया के कई सारे क्षेत्रों में फैला हुआ था। ठीक है, कई सारे जहाजों के माध्यम से, सड़क मार्ग के माध्यम से व्यापार चलता था। तो उस समय भी 13वीं सदी अर्थात सन 1200 से लेकर 1300 के बीच में भी इटली, फ्रांस और ब्रिटेन तक भारत के प्रोडक्ट पहुंचाए जाते थे, भारत का नील पहुंचाया जाता था और ये वहां पर बहुत अधिक फेमस भी था। याद रखना, ये वहां पर बहुत अधिक फेमस भी था, भारतीय नील जो है उसका इस्तेमाल वहां पर होता था। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है उस समय भारतीय नील की बहुत थोड़ी मात्रा यूरोपीय बाजारों में पहुंचती थी। याद रखना, पूरे यूरोपीय बाजार की यहां पर बात की जा रही है। ठीक है, तो भारतीय नील की बहुत थोड़ी मात्रा चूंकि यूरोपीय बाजारों में पहुंचती थी, इस वजह से उसकी कीमत भी बहुत ऊंची रहती थी। ठीक है, एक तो अच्छा था, ठीक है, जैसे आज के टाइम पर आप देख लो, एक चाइना का आईटेल का फोन ले लो, एक आईफोन ले लो। ठीक है, तो आईफोन आपका भारतीय नील, ठीक है, और चाइना का आईटेल वो आपका बोर्ड नाम के पौधे से बना हुआ नील। ठीक है, तो इतना अधिक मतलब वैल्यूएबल था और बहुत ही अच्छा था, इसलिए इसकी वहां पर कीमत भी बहुत ही ऊंची रहती थी। इसलिए यूरोपीय कपड़ा उत्पादकों को बैगनी और नीला रंग बनाने के लिए बोर्ड नामक एक और पौधे पर निर्भर रहना पड़ता था। देखो, दो कारण थे, एक कारण तो ये था कि नील की बहुत ही थोड़ी मात्रा वहां पर पहुंच पाती थी। दूसरा, देखो, ये उष्णकटिबंधीय इलाकों में उगता था, जिस वजह से जो यूरोप के किसान थे या फिर यूरोप के उत्पादक लोग थे वो वहां पर नील की खेती नहीं कर सकते थे। ठीक है, तीसरा कारण ये हमें देखने को मिलता है कि जो नील था, ठीक है, जो भारतीय नील था, चूंकि ये वहां पर बहुत कम मात्रा में पहुंचता था, इसलिए इसकी कीमत भी बहुत ऊंची रहती थी, तो हर कोई इसे अफोर्ड भी नहीं कर पाता था। जब हर कोई इसे अफोर्ड नहीं कर पाता था, इसकी खेती कर नहीं सकते और बहुत थोड़ी मात्रा में उपलब्ध है, इसलिए जो अन्य लोग थे, ठीक है, जो यूरोप के अन्य कपड़ा उत्पादक थे, वो बैगनी और नीला रंग बनाने के लिए बोर्ड नाम के पौधे पर निर्भर रहते थे। ठीक है, जो बोर्ड पौधा ये शीतोष्ण क्षेत्र में उगता था, जो कि यूरोप में लगभग कई सारे क्षेत्रों में पाया जाता है। ठीक है, तो शीतोष्ण क्षेत्र में उग जाता था, इसलिए यूरोप में आसानी से ये मिल भी जाता था। उत्तरी इटली, दक्षिणी फ्रांस, इसके अलावा जर्मनी और ब्रिटेन के कई हिस्सों में ये पौधा उगता था, जहां पर इसकी खेती की जाती थी और इससे रंग बनाया जाता था। नील के साथ प्रतिस्पर्धा से परेशान यूरोप के बोर्ड उत्पादकों ने अपनी सरकारों पर दबाव डाला कि वे नील के आयात पर पाबंदी लगा दें। ठीक है, 13वीं सदी की यहां पर बात की जा रही है, 13वीं 14वीं सदी की, तो जब नील का आयात वहां पर बहुत अच्छी तरह से हो रहा था और नील बहुत महंगा बिक रहा था, ठीक है, नील हर कोई पसंद कर रहा था, तो बोर्ड उत्पादक जो लोग थे, जो बोर्ड नाम के पौधे का उत्पादन करते थे, इससे नीला रंग बनाते थे, वो लोग बहुत परेशान थे। ठीक है, जब परेशान थे तो इन्होंने अपनी सरकार से ये कहा कि आप नील के आयात पर पाबंदी लगा दो। अगर पाबंदी लगा दोगे तो फिर बोर्ड नाम के पौधे से बनने वाला जो नील है उसी का यहां पर इस्तेमाल होगा, और पाबंदी लगा भी दी गई। मगर कपड़ा को रंगने वाले जो रंगरेज थे, ठीक है, रंगने वाले जो थे वो नील को ही पसंद करते थे, अर्थात नील नाम के पौधे से बनने वाला जो नील था उसी को पसंद करते थे, ठीक है। अच्छा, नील से बहुत चमकदार नीला रंग मिलता था, जबकि बोर्ड से मिलने वाला जो रंग था वो बेजान और फीका होता था, ठीक है, यानी कि बोर्ड से अच्छा रंग नहीं बन पाता था, वहीं नील से अच्छा नीला रंग बन जाता था। 17वीं सदी तक आते आते यूरोपीय कपड़ा उत्पादकों ने नील के आयात पर लगी पाबंदी में ढील देने के लिए अपनी सरकार को राजी कर लिया, ठीक है। यहाँ के जो कपड़ा उत्पादक लोग थे उन्होंने अपनी सरकार को राजी किया, कब तक? 17वीं सदी तक आते आते, यानी 1600 से लेकर 1700 के बीच में, कि भैया हमें नील का आयात यहां पर करने दो, ये अच्छा रंग है और इसका यहां पर हमें उपयोग करना चाहिए। धीरे धीरे राजी कर लिया। इसके बाद में कैरिबियन द्वीप समूह में स्थित सेंट डोमिंगो है, यहां पर फ्रांसीसी लोगों ने, ब्राजील में पुर्तगालियों ने, जमैका में ब्रिटिश लोगों ने और वेनेजुएला में स्पेनिश लोगों ने नील की खेती करना शुरू कर दिया। जब नील के आयात पर लगी पाबंदी हटा दी गई तो जो व्यापारी वहां के थे उन्होंने विभिन्न इलाकों में ऐसे स्थान जहां पर उष्णकटिबंधीय इलाके इनको मिलते हैं वहां पर नील की खेती करवाना शुरू कर दिया। उत्तरी अमेरिका के भी कुछ बहुत सारे भाग ऐसे थे जहां पर नील के बागान सामने आए। बागान किसे कहते हैं तो ये भी आप समझ लो, बागान एक विशाल खेत, बागान एक प्रकार का विशाल खेत होता है जिस पर बागान मालिक बहुत सारे लोगों से जबरन काम करवाता था, यानी जबरदस्ती काम करवाते थे उस टाइम पर, उसी को बागान का, यानी कि एक बहुत बड़ा खेत है, ठीक है, जिसकी लंबाई चौड़ाई बहुत अधिक है और वहां पर जबरदस्ती बागान मालिक लोगों से काम करवाता है, ठीक है। जो बागान होते थे वो कॉफी के भी होते थे, गन्ने के भी होते थे, तंबाकू के भी होते थे, चाय के भी होते थे, कपास के भी होते थे और अब नील के भी बागान बनने लगे, ठीक है। अच्छा, इन सभी बागानों के विषय में हमें चैप्टरों में डिस्कस करने को मिलेगा आगे के क्लासेस में, ठीक है। आगे बढ़ते, एक मिनट इरेज कर लेते हैं। हाँ, अगले पॉइंट में कहा जा रहा है, 18वीं शताब्दी के आखिरी तक भारतीय नील की मांग बढ़ गई। देखो जब ब्रिटेन में, सॉरी यूरोप में, याद रखना यहां पर क्या कहा जा रहा है, जो बैन लगाया गया था वो पूरे यूरोप में लगाया गया था, ठीक है। यूरोप के बॉर्डर उत्पादकों ने पूरे यूरोप में बैन लगवाया था और जब बैन हटा तो पूरे यूरोप में बैन हट गया था, ठीक है, याद रखना। आगे बढ़ते, 18वीं सदी के आखिरी तक भारतीय नील की मांग बढ़ गई थी, ठीक है। ब्रिटेन में औद्योगिकरण का युग शुरू हो चुका था और उसके कपास उत्पादन में भारी इजाफा हुआ था। अच्छा, औद्योगिकरण के विषय में हम आगे की क्लासेस में पढ़ेंगे। इसके पीछे के रीजन मैं आपको बता देता हूं। जब भारतीय कपड़ा ब्रिटेन में पहुंच रहा था और इसकी वहां पर कीमत हो रही थी और ब्रिटेन में बनाए जाने वाले कपड़े की वहां पर कीमत नहीं हो रही थी, ठीक है, तो ब्रिटेन के जो कपड़ा उत्पादक लोग थे वो चाहते थे कि इसके ऊपर भी पाबंदी लगा दी जाए, लेकिन सरकार ऐसा कर नहीं सकती थी। तब सरकार ने इनसे कहा कि भाई आप अपने कपड़े को अच्छा बनाओ, और आगे चलकर कुछ समय में इन्होंने एक मशीन तैयार कर ली और मशीन से यहां पर कपड़े बनाए जाने लगे, जिससे कि यहां पर औद्योगिकरण की नीति या फिर कहें कि औद्योगिकरण का युग शुरू हुआ था। जब औद्योगिकरण का युग शुरू हुआ तो यहाँ पर कपास का भी बड़े पैमाने पर उत्पादन किया जाने लगा। जब कपास का बड़े पैमाने पर उत्पादन होने लगा, कपड़े बनाए जाने लगे, तो कपड़ों की रंगाई के लिए कपड़ों की रंगाई और तेजी से बढ़ने लगी। जब कपड़ों की रंगाई बढ़ने लगी तब नील की मांग बढ़ने लगी। उसी समय, उसी दौरान वेस्ट इंडीज और अमेरिका से मिलने वाली आपूर्ति अनेक कारणों से बंद हो गई। इससे पहले क्या था, जब यहां पर औद्योगिकरण का युग शुरू हुआ, इससे पहले वेस्ट इंडीज और अमेरिका से यहां पर नील की आपूर्ति की जाती थी, ठीक है। वेस्ट इंडीज के लोग और अमेरिका के लोग यहां पर नील लेकर जाते थे और बेचते थे, ठीक है, यानी कि यहां से आपूर्ति होती रहती थी। लेकिन जब यहां पर औद्योगिकरण का युग शुरू हुआ, ठीक है, कपड़े की रंगाई के लिए नील की मांग बढ़ी, उसी समय कई अनेक कारणों से वेस्ट इंडीज और अमेरिका से पहुंचने वाला जो नील था वो बंद हो गया। 1783 से लेकर 1789 के बीच में दुनिया का जो नील था वो उत्पादन, दुनिया का नील उत्पादन आधा रह गया, यानी जितना नील का उत्पादन होता था वो आधा हो गया अनेक कारणों की वजह से। ठीक है, कारण मेंशन नहीं किए गए तो नहीं समझते, आगे बढ़ते हैं। ब्रिटेन के रंगरेज अब नील की आपूर्ति के लिए बेचैनी से किसी और स्रोत की तलाश कर रहे थे और हमारे यहाँ के जो ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग थे, जो व्यापारी थे, ये ऐसे ही तलाशों में, ऐसे ही मतलब संभावनाओं को तलाशने में जुटे हुए थे। जब इन्होंने देखा कि नील की मांग बढ़ रही है तो इन्होंने भारत में नील की खेती करवाना शुरू कर दिया। अब यहां पर भारत में ब्रिटेन की बढ़ती दिलचस्पी हमें देखने को मिलती है। यहां पर डिस्कस करते हैं कि इन्होंने भारत में नील की खेती करवाना कैसे शुरू किया एंड भारत में इसको लेकर क्या क्या चीजें हुई। तो सबसे पहले बिंदु में कहा जा रहा है, यूरोप में नील की बढ़ती मांग को देखते हुए ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में नील की खेती बढ़ाने के रास्ते ढूंढने लगी, ठीक है, कि ये यहां पर रास्ते ढूंढने लगी कि किस तरह से भारत में भी नील की खेती करवाई जाए और यहां से जो नील का उत्पादन हो वो हम ब्रिटेन में जाकर बेचें और उससे मोटा मुनाफा कमाएं, ठीक है। अगले बिंदु में कहा जा रहा है, 18वीं सदी के आखिरी दशक से ही बंगाल में नील की खेती तेजी से फैलने लगी। चूंकि इन्होंने बंगाल पर नियंत्रण स्थापित कर लिया था तो इन्होंने बंगाल में ही सबसे पहले नील की खेती करवाना शुरू किया, ठीक है। तो 18वीं सदी के आखिरी दशक, यानी कि आप कह सकते हो सन 1790 के आसपास है, ठीक है। इसी समय से कहा जा रहा है कि बंगाल में नील की खेती काफी बड़े पैमाने पर की जाने लगी, यानी कि इसका विस्तार होने लगा, ठीक है। बंगाल में पैदा होने वाला नील जो था दुनिया के बाजारों में छा गया। सन 1788 से लेकर के सन 1788 में ब्रिटेन द्वारा आयात किए गए नील में भारतीय नील का जो हिस्सा था वो केवल 30% था, ठीक है। कितना था? 30% था। लेकिन 18वीं सदी के आखिरी दशक में जब हमारे भारत देश में नील का विस्तार होने लगा, बंगाल में बहुत तेजी से नील की खेती करवाई जानी शुरू हो गई और भारत के अन्य इलाकों में भी तेजी से खेती करवाई जाने लगी, और यही वो समय था जब दुनिया का नील उत्पादन आधा रह गया, ठीक है। तब क्या हुआ, 1810 तक आते आते ब्रिटेन द्वारा आयात किए गए नील में भारतीय नील का हिस्सा 95% हो गया था। सोचो, एक देश को 95% आपूर्ति हम प्रोवाइड कर रहे हैं, हमारे देश से जा रही है, ठीक है।
हमारे देश को इतना बड़ा व्यापार मिला था। लेकिन इस व्यापार का लाभ किसे हुआ? ईस्ट इंडिया कंपनी को। और ये कंपनी कहाँ की थी? ब्रिटेन की, ठीक है। यानी ब्रिटेन ही यहाँ की चीजों का आयात कर रहा है और ब्रिटेन ही उससे फायदा भी कमा रहा है, ठीक है। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है। 1788 में भारत से जो ब्रिटेन में नील गया था वो था मात्र 30%, ठीक है। और 1810 तक पहुंचते पहुंचते 95% नील भारत से ही ब्रिटेन में जाने लगा था। यानी कि नील जो था उसका उत्पादन भारत में बढ़ गया, ठीक है, और व्यापार भी बढ़ गया। जब व्यापार बढ़ा तो मुनाफे की संभावनाएं बढ़ी। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है जैसे जैसे नील का व्यापार फैला, कंपनी के अफसर और व्यावसायिक एजेंट नील के उत्पादन में पैसा लगाने लगे। अब जब पैसा लगने लगा तो समय बीतने के साथ कंपनी के बहुत सारे अधिकारियों ने नील के अपने कारोबार पर ध्यान देने के लिए अपनी नौकरियां भी छोड़ दी। हुआ क्या, जब इन्होंने देखा कि नील का व्यापार फैला है, ठीक है, और इसमें अच्छा खासा मुनाफा मिल सकता है, तो अफसर, कई सारे ऐसे अफसर थे, ऑफिसर थे, कई सारे व्यापारिक एजेंट थे जिन्होंने नील के उत्पादन में इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दिया। कई सारे अधिकारी ऐसे थे जिन्होंने नील के कारोबार को ध्यान देने के लिए, नील के कारोबार पर अपना फोकस करने के लिए अपनी नौकरियां ही छोड़ दी। भारी मुनाफे की उम्मीद में स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के बहुत सारे लोग भारत आए और उन्होंने यहां पर नील के बागान लगाने शुरू कर दिए, ठीक है। जिसके पास नील की पैदावार के लिए पैसे नहीं थे, उन्हें कंपनी नए नए बैंक कर्जा देने को, उन्हें कंपनी और नए नए बैंक कर्जा देने को तैयार थे। यानी कि भारत में आप कह सकते हो कि नील एक प्रकार से, नील का उत्पादन एक प्रकार से चरम सीमा पर पहुंच गया, ठीक है। जब नील का व्यापार फैला तो भारत में इतने बड़े पैमाने पर नील किया जाने लगा कि स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के कई सारे लोग भारत में आए, उन्होंने यहाँ पर नील के बागान लगाए। जिनके पास पैसा नहीं होता था उनको कंपनी कर्जा देती थी कि लो भैया नील की खेती करो। नए नए बैंक खुल गए, वो बैंक इनको कर्जा देने लगे कि लो भैया नील की खेती करो, ठीक है। अच्छा, जो नील की खेती की जाती थी, अब यहां पर प्रश्न होता है कि नील की खेती होती कैसे थी, ठीक है। तो नील की खेती मुख्य रूप से दो तरीकों से होती थी, एक तो निज और दूसरी थी रैयत, ठीक है। दो व्यवस्थाओं के तहत होती थी। हम सबसे पहले निज खेती व्यवस्था को समझते हैं, फिर रैयत खेती व्यवस्था को समझेंगे, ठीक है। तो निज खेती व्यवस्था में क्या था, इस व्यवस्था में बागान मालिक या तो खुद अपनी जमीन में या फिर जमीन खरीद कर या जमीन भाड़े पर लेकर के मजदूरों द्वारा खेती करवाते थे, ठीक है। क्या होता था कि एक बागान मालिक होता था जो या तो खुद अपनी जमीन पर नील की खेती करवाता था मजदूरों से, या जमीन क्या है कि खरीद लेता था, ठीक है, या जमीन भाड़े पर लेता था और तब नील की खेती करवाता था। अच्छा, नील की खेती में समस्याएं भी कई सारी, जो निज खेती व्यवस्था है इसमें समस्याएं भी कई सारी थी। क्या क्या समस्याएं थी एक बार देख लेते हैं। प्रश्न आ जाता है कि भैया नील की खेती की जो निज खेती व्यवस्था थी इसमें क्या क्या समस्याएं थी। तो पहले बिंदु में यहां पर कहा जा रहा है बागान मालिकों को निज खेती का क्षेत्रफल फैलाने में मुश्किल आ रही थी। अब भाई एक मालिक है, कई सारे मजदूरों को हायर करना है, ठीक है, और फिर जमीन भी उतनी अधिक हमें चाहिए है, ठीक है, कि जमीन इतना अधिक क्षेत्रफल चाहिए। और इसमें प्रॉब्लम ये थी कि नील की खेती केवल उपजाऊ जमीन पर ही की जा सकती थी जो पहले से ही आबादी से भरी हुई है, ठीक है। जो उपजाऊ जमीन थी उस पर ऑलरेडी लोग खेती कर रहे थे और अधिकतर लोग बसे हुए थे, और नील की खेती के लिए ऐसी ही जमीन की आवश्यकता थी। तो निज खेती व्यवस्था को फैलाने में, ठीक है, इन लोगों को प्रॉब्लम हो रही थी। एक तो इनको उपजाऊ जमीन नहीं मिल रही थी, ठीक है, और दूसरा क्षेत्रफल बहुत बड़ा इनको चाहिए होता था, तो इतना अधिक क्षेत्रफल नहीं मिल रहा था, ठीक है। जहां क्षेत्रफल मिलता था वहां उपजाऊ जमीन नहीं, जहां उपजाऊ जमीन होती थी वहां पर इतना अधिक क्षेत्रफल नहीं मिलता था। नील की खेती करने के लिए उन्हें बड़े बड़े भूखंडों की जरूरत थी। बड़े भूखंड के कारण की कमी के कारण उन्होंने नील की फैक्ट्री के, अब जब इनको बड़े भूखंडों के इतने बड़े बड़े भूखंड नहीं मिलने लगे, ठीक है, बड़े भूखंड की कमी हुई, ठीक है, तो इस वजह से उन्होंने क्या किया, नील की फैक्ट्री के आसपास जमीन पट्टे पर लेने की कोशिश की, ठीक है। जो फैक्ट्रियां थी, नील की फैक्ट्री थी, उसके आसपास की जमीन को पट्टे पर लेना शुरू कर दिया, ठीक है। पट्टे यानी कि एक व्यवस्था थी, पट्टे व्यवस्था उस समय की, तो इस व्यवस्था पर इन्होंने जमीन लेनी शुरू कर दी। वहां के किसानों को हटवा दिया, ठीक है। गवर्नमेंट से क्या है ना कि एक प्रकार से आप कह सकते हो कि गवर्नमेंट इनको जमीन दे देती थी, ठीक है, और जमीन जब दे दी थी तो वहां के किसानों को वहां से हटवा दिया गया। इससे टकराव और तनाव पैदा हो जाता। होता क्या था कि नील की जो फैक्ट्री लगी होती थी, फैक्ट्री के आसपास जो किसान रहते थे, जो उपजाऊ जमीन थी, ठीक है, इसको ये नील की खेती करवाने वाले लोग पट्टे पर जमीन, यानी कि एक प्रकार से कह सकते हो कि भैया गवर्नमेंट इनको नील की खेती करने के लिए जमीन दे देती थी, ठीक है, और वहां पर जो किसान रहते थे उनको हटवा दिया जाता था। अब भाई अगर आपसे आपकी जमीन छीनी जाएगी तो आप तो लड़ाई लड़ोगे, ठीक है। इससे क्या कि टकराव और तनाव पैदा होता गया, ठीक है, धीरे धीरे टकराव और तनाव पैदा होने लगा। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है बड़े बागानों के लिए बहुत सारे मजदूरों और हल बैलों की जरूरत होती थी। अब आप निज खेती करवा रहे हो यानी कि प्राइवेट, ठीक है, और उस समय क्या है कि ट्रैक्टर तो थे नहीं बड़े बड़े ट्रैक्टर कि हम बड़े बड़े ट्रैक्टरों की सहायता से खेती किए ले रहे हैं, 5 मिनट में पूरा खेत जुत गया, ठीक है, ऐसा तो था नहीं, ठीक है। हल बैल की सहायता से पहले खेतों की जुताई की जाती थी, ठीक है, मजदूर भी चाहिए होते थे। अब आपने निज खेती व्यवस्था अपनाई और बहुत बड़े इलाके पर आप खेती कर रहे हो तो आपको मजदूरों को भी बड़े पैमाने पर आवश्यकता है और हल बैलों की भी आवश्यकता है। मजदूरों की जरूरत भी सबसे ज्यादा उसी समय होती थी जब किसान धान की खेती में व्यस्त होते थे। धान की खेती नहीं करेंगे तो खाएंगे क्या, ठीक है, और धान की खेती में किसान व्यस्त होते थे, उसी समय क्या है कि इनको मजदूरों की आवश्यकता होती थी और खेत की जुताई के लिए हलों की आवश्यकता होती थी इनको, और ये इतने अधिक हल अपने पास में नहीं रख सकते थे कि भैया मतलब पूरे के पूरे इलाके को हम खुद जुतवा सकें, ठीक है, कितने हल खरीदोगे, कितने बैल खरीदोगे, ठीक है, तो इनको इसमें भी प्रॉब्लम होती थी। इस कारण मजदूरों का इंतजाम करना भी यहाँ पर आसान नहीं था और हल बैलों का भी इंतजाम करना इनके लिए आसान नहीं था। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है 19वीं सदी के आखिरी तक बागान मालिक निज खेती का क्षेत्रफल फैलाने में हिचकिचाते थे, ठीक है, भाई इनको भी मतलब थोड़ा सा एक बार डरते थे कि अगर हम इतना क्षेत्रफल फैला लेंगे, बहुत बड़े इलाके में निज खेती करेंगे, ठीक है, तो कहीं ऐसा ना हो कि भाई हमें हल का ही इंतजाम ना हो पाए, बैलों का इंतजाम ना हो, मजदूर ना मिल पाए, ठीक है, कई सारी प्रॉब्लम्स थी, तो इनकी वजह से बहुत बड़े क्षेत्र पर खेती करने से हिचकिचाते थे। इस व्यवस्था के तहत नील का नील की जो पैदावार होती थी वो केवल 25% ही थी, ठीक है। क्या कहा है, इस व्यवस्था के तहत नील की पैदावार 25% से भी कम जमीन पर होती है, यानी कि जितनी पैदावार भारत में नील की खेती, नील का जितना खेती की जाती थी उसमें से 25% जो खेती होती थी वो निज खेती व्यवस्था के तहत होती थी। नील का जो उत्पादन मतलब कुल होता था उसमें से 25% निज खेती व्यवस्था के तहत होता था, बाकी जमीन रैयत व्यवस्था के अंतर्गत आती थी, यानी कि 75% नील का उत्पादन रैयत व्यवस्था के अंतर्गत होता था और 25% निज खेती व्यवस्था के अंतर्गत होता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट में। अब हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे रैयत व्यवस्था को, ठीक है, कि रैयत की व्यवस्था के अंतर्गत कैसे खेती करवाई जाती थी। तो रैयत आप सभी लोग जानते हो, अभी मैंने आपको बताया रैयती व्यवस्था जो है, ठीक है, और रैयत का अर्थ होता है किसान, ठीक है, यानी कि जो किसान लोग थे इनसे यहाँ पर क्या होता था, अनुबंध करवाया जाता था। पहले बिंदु में कहा जा रहा है रैयत व्यवस्था के तहत बागान मालिक रैयतों के साथ एक अनुबंध या फिर को सट्टा करते थे, ठीक है, यानी कि कह सकते हो एक प्रकार का अनुबंध कर लेते थे, एक डील कर लेते थे, ठीक है। कई बार वे गाँव के मुखियाओं को भी रैयतों की तरफ से समझौता करने के लिए बाध्य कर देते थे। होता क्या था कि कई बार पूरे गांव के मुखिया से समझौता किया गया कि पूरे गांव के जो रैयत हैं या फिर जो किसान हैं, ठीक है, उनकी तरफ से मुखिया के साथ हमने समझौता कर लिया कि इस पूरे गांव में रहने वाले जो किसान हैं वो अपने इतने परसेंट भूमि पर क्या करेंगे, खेती करेंगे, नील की खेती करेंगे, ठीक है। तो कई बार मुखियाओं को बाध्य कर लिया जाता था, मजबूर कर देते थे। जो अनुबंध पर दस्तखत करता था उसे नील उगाने के लिए कम ब्याज पर कर्जा मिल जाता था। कर्जा लेने वाले को कम से कम 25% जमीन पर नील की खेती करनी होती थी। कितने? 25% भूमि पर, ठीक है। बागान मालिक बीज और उपकरण देते थे, जबकि मिट्टी तैयार करना, बीज बोना, देखभाल करना, ये सारा का सारा जिम्मा काश्तकार का था। होता क्या था, रैयत व्यवस्था के अंतर्गत ये लोग किसानों के साथ में डील करते थे, ठीक है, इसीलिए इसे रैयत व्यवस्था कहा गया, ठीक है। कभी कभी किसान के साथ में, कभी पूरे गांव के मुखिया के साथ में डील कर ली। जो डील को मान लेता था उसको क्या है ना कि अपनी जमीन पर अपने उसको कम ब्याज पर कर्जा मिल जाता था और अपनी जमीन के 25% भाग पर उसे नील की खेती करनी होती थी। इसमें होता क्या था, जो बीज था और जो उपकरण होते थे वो बागान मालिक देते थे, ठीक है, जबकि जो मिट्टी तैयार करने का काम है, बीज बोने का काम है, देखभाल करना है, ये सारा का सारा काम किसान का अपना होता था। अगले पॉइंट में हमें समस्या को समझना है। जैसे हमने निज खेती व्यवस्था में समस्याओं को समझा था कि उसमें समस्याएं थी, इसी तरह से समस्या इसमें भी थी। तो इसमें पहले बिंदु में कहा जा रहा है जब कटाई के बाद फसल बागान मालिक को सौंप दी जाती थी तो रैयत को नया कर्जा मिल जाता था, ठीक है भाई, ये तो अच्छी बात है कि नया कर्जा मिल गया, और वही चक्र दोबारा शुरू हो जाता है, यही प्रॉब्लम थी, ठीक है। होता क्या था कि जैसे ही इन्होंने अपनी फसल काटी और बागान मालिक को सौंपी, इसके बाद इनको नया कर्जा दे दिया जाता था और इनसे फिर कहा जाता था कि अपनी 25% भूमि पर नील की खेती करो, ठीक है, और ये चक्र दोबारा शुरू हो जाता था। जो किसान पहले इन कर्जों में से बहुत आकर्षित हुए थे कि भाई कर्जा मिल रहा, कर्जा मिल रहा, ठीक है, उन्हें जल्द ही समझ में आ गया कि यह व्यवस्था कितनी कठोर है। उन्हें नील की जो कीमत मिलती थी वो बहुत कम थी और कर्जों का सिलसिला कभी खत्म नहीं होता था। भाई आपके पास पैसा कितना भी हो वो कम ही होता है, ठीक है, आप खर्चा करने में लग जाओगे, अधिक पैसा है, कम पैसा है तो उस हिसाब से चलोगे। अब इनको कर्जा दिया जाता था, ये लालच में आते थे और खेती करने लगते थे, ठीक है। और होता क्या था कि कर्जा में ये फंस जाते थे, अगले साल फिर इनको कर्जा लेने की आवश्यकता होती थी, फिर खेती में फंस जाते थे। तो ये एक प्रकार की चैन बन गई थी, ठीक है, कर्जे में ये फंसे रहते थे, एक प्रकार का सिलसिला बन गया था। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है बागान मालिक चाहते थे कि किसान अपनी सबसे बढ़िया खेतों में ही नील की खेती करें। हाँ, ये भी इसमें एक शर्त थी, बागान मालिक ऐसा चाहते थे कि जो किसान है वो अपनी सबसे बढ़िया खेत में, सबसे उपजाऊ खेत में नील की खेती करें। और नील के साथ में परेशानी ये थी कि उसकी जो जड़ें थी वो बहुत गहरी होती थी, ठीक है, और वो मिट्टी की सारी ताकत खींच लेती थी। भैया हम जो नील की खेती किसान करने वाले लोग थे वो इसी बात से तो परेशान थे, बाकी चीज़ों से परेशान नहीं थे। उनकी सबसे बड़ी परेशानी ये थी कि अगर नील की खेती वो करते थे तो उनकी भूमि की सारी की सारी उर्वरता वो नील ही ले जाता था। इसकी जड़ें बहुत गहरी थी और मिट्टी के अंदर तक की सारी ताकत नील का पेड़ खींच लेता था। इसलिए नील की कटाई के बाद वहां पर धान की खेती नहीं की जा सकती थी या फिर और भी कोई फसल नहीं की जा सकती थी। इसी वजह से जो नील की खेती है ये अधिकतर लोगों नहीं करने पसंद करते थे और इनको मतलब मजबूर किया जाता था कि ये नील की खेती करें। जब यहाँ पर इस प्रकार की स्थितियां हुई, ठीक है, कि मतलब ये दो तीन चीजों को नोट कीजिएगा जो नील विद्रोह हुआ था उसके कारणों को। पहला कारण तो ये कि जब यहां पर एक मिनट कहां गया, हाँ, जमीन पट्टे पर दी जाने लगी जिससे कि किसानों को वहां से हटा दिया गया और टकराव होने लगा, टकराव और तनाव की स्थिति पैदा हुई इन नील बागान मालिकों को और किसानों के बीच में, ठीक है, ये एक टकराव की स्थिति पैदा हुई। एक पॉइंट आप ये नोट कर लीजिएगा। दूसरा, यहां पर जो समस्या हमें देखने को मिली कि कर्जों का सिलसिला कभी खत्म नहीं हो रहा था और मिट्टी की सारी ताकत खींच ले। तीन कारण थे ये, ठीक है, जिस वजह से किसान बहुत परेशान हो गए थे। जब किसान परेशान हुए तो किसानों ने यहाँ पर नील विद्रोह किया, ठीक है। नील विद्रोह कैसे किया गया अब इसको समझते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चैप्टर आज का काफी इंपॉर्टेंट है और काफी बड़ा भी है, ठीक है। तो नील विद्रोह को समझते हैं। सबसे पहले बिंदु में यहां पर कहा जा रहा है, एक मिनट, नील विद्रोह से प्रश्न काफी आते हैं, ठीक है, इसको थोड़ा ढंग से समझिएगा और याद रखना। यहां पर कहा जा रहा है मार्च 1859 में बंगाल के हजारों रैयतों ने नील की खेती करने से इनकार कर दिया। तीन रीजन मैंने आपको बताया, ठीक है, इन्हीं तीन रीजनों की वजह से बंगाल के हजारों रैयतों ने अर्थात हजारों किसानों ने कहा कि अब हम नील की खेती नहीं करेंगे, ठीक है। और अगर आप देखोगे तो इससे मात्र 2 साल पहले भारत में पहला स्वतंत्रता संघर्ष हुआ था, 1857 का विद्रोह देखने को मिलता था, ठीक है। 2 साल बाद क्या हुआ कि बंगाल में हजारों लोगों ने नील की खेती करने से इनकार कर दिया। जैसे जैसे विद्रोह फैला, बागान मालिकों को लगान चुकाने से भी इनकार कर दिया गया, ठीक है। विद्रोह फैला, ठीक है, तो बागान मालिक जब लगान मांगने के लिए गए, ठीक है, तो इनको लगान चुकाने से भी इनकार कर दिया कि भैया हम लगान भी नहीं तुम्हें चुका पाएंगे, ठीक है। वे तलवार, भाले, तीर कमान लेकर नील की फैक्ट्रियों पर हमला करने लगे, ठीक है। जो किसान थे ये तलवार लेकर, भाले लेकर के, तीर कमान लेकर के नील की फैक्ट्री के ऊपर, फैक्ट्री मालिक के ऊपर, इनके ऊपर हमला करने में लग गए। औरतें अपने बर्तन लेकर लड़ाई में कूद गईं। बागान मालिकों के लिए काम करने वाले जो लोग थे उनका सामाजिक बहिष्कार किया जाने लगा कि तू बागान मालिक के साथ में काम करता है, बागान मालिक के लिए काम करता है और बागान मालिक हमारा दुश्मन है, आज से हमारी और तुम्हारी कट्टी लड़ाई हो गई, बहुत भयंकर लड़ाई, ठीक है। तो इनका सामाजिक बहिष्कार किया जाने लगा जो बागान मालिकों के लिए काम करते थे। बागान मालिकों की तरफ से लगान वसूली के लिए जब गुमास्ता भेजे गए, यानी जो एजेंट थे, एजेंटों को उस समय गुमास्ता कहा जाता था, जो एजेंट भेजे जाते थे इनकी पिटाई कर दी गई, ठीक है। भेजे जाने वाले जो एजेंट थे, ठीक है, आने वाले एजेंटों की पिटाई कर दी गई। रैयतों ने कसम खा ली कि ना तो वे नील की खेती के लिए कर्ज लेंगे और ना ही बागान मालिकों के लठियालों, लठियाल अर्थात लाठीधारी गुंडों, इनसे डरेंगे। देखो कर्ज के जाल में ये फंसते जा रहे थे, ठीक है, और दूसरी तरफ इनकी खेती का भी विनाश हो रहा था, ठीक है, और कई इलाकों में तो किसानों को उनकी जमीन से भगाया जा रहा था। तो ये कुछ कारण थे जिस वजह से नील विद्रोह हुआ था, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पर देखने को मिलता है कि 1859 में हजारों किसानों ने नील की खेती करने से इनकार कर दिया, हथियार लेकर के नील फैक्ट्रियों पर हमला बोलने लगे। जो नील खेती का समर्थन करता था उसका बहिष्कार किया गया, एजेंटों की पिटाई की गई। जो मतलब क्या ना कि जब बागान मालिक अपने गुंडों को भेजते थे कि जाओ और जबरदस्ती उनसे नील की खेती करवाओ, जो यहां पर हमने कहा ना कि मुखियाओं को बाध्य किया जाता था, ठीक है, तो मजबूर करने के लिए आने वाले इन लाठीधारी गुंडों को भी मारपीट इनके साथ भी की गई, ठीक है। तो यहां पर कहा गया कि इनसे नहीं डरेंगे, इनसे भी डरना लोगों ने बंद कर दिया और इनके साथ भी लड़ाई आमने सामने की लड़ने लगे। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है 1859 में नील रैयतों को लगा कि बागान मालिकों के खिलाफ, एक मिनट, बागान मालिकों के खिलाफ बगावत में उन्हें स्थानीय जमींदारों और मुखियाओं का भी समर्थन मिल सकता है, और ऐसा था भी, ठीक है। जो स्थानीय जमींदार और मुखिया थे ये लोग भी बागान मालिकों के खिलाफ आम जनता जो थी, जो रैयत थे, जो किसान थे, इनका समर्थन देने लगे थे। बहुत सारे गाँव में जिन मुखियाओं ने नील के अनुबंधों पर जबरन दस्तखत करवाए गए थे, एक मिनट, जिन मुखियाओं से, हाँ, बहुत सारे गाँव ऐसे थे जहां पर उस गाँव के मुखिया से जबरदस्ती अनुबंध करवाए गए थे, जबरदस्ती डील करवाई गई थी, ठीक है। उन्होंने क्या किया, नील किसानों को इकट्ठा किया और लठियालों के साथ, यानी कि अपने लाठीधारी गुंडे तैयार किए और उनके साथ, एक मिनट, किसानों को इकट्ठा किया और जो बागान मालिक के लठियाल थे, ठीक है, इनके साथ में आमने सामने की लड़ाई लड़नी शुरू कर दी। कई स्थानों पर रैयतों को बगावत के लिए उकसाते हुए खुद जमींदार गांव-गांव घूमने लगे, ठीक है। जमींदार जो थे, मुखिया थे, इन लोगों ने किसानों को अपना खुला समर्थन दे दिया, ठीक है। जमींदार इस बात से परेशान थे कि बागान मालिकों की ताकत बढ़ती जा रही थी, ठीक है, और बागान मालिक जबरन लंबे समय के लिए उनकी जमीन ले लेते थे, ठीक है। भाई बागान मालिक जबरदस्ती जब उनकी जमीन लंबे समय तक के लिए ले लेंगे तो जो जमींदार थे इनकी आमदनी रुक जाती थी, ठीक है, और इनकी आमदनी रुक गई अर्थात इनकी ताकत कम होने लगी और बागान मालिकों की बढ़ने लगी। अगर ऐसा ही होता रहता तो जमींदारों का अस्तित्व खतरे में पड़ जाता, इसलिए जमींदारों ने भी इस विद्रोह में अपना भाग दिखाया।
अगले पॉइंट में कहा जा रहा है नील के किसानों को लगा कि अंग्रेजी सरकार संघर्ष में उनका साथ देगी, ठीक है। जो नील के किसान थे इनको लगा कि जो अंग्रेज हैं वो भी हमारा साथ देंगे ही देंगे, क्योंकि ये जो हो रहा है ये गलत हो रहा है, ठीक है। इनको ऐसा लगा, नील किसानों को ऐसा लगा, क्योंकि एक कारण ये भी था कि 1857 की बगावत हो चुकी थी और अब जो ब्रिटिश लोग थे ये जनता का समर्थन पाने का प्रयास कर रहे थे, ठीक है। दूसरा, ब्रिटिश सरकार एक और व्यापक विद्रोह के खतरे से डरी हुई भी थी। दो कारण थे, एक कारण तो ये था कि 1857 का जब विद्रोह हुआ तो विद्रोह को कुचलते समय इन्होंने जनता के लिए कुछ अच्छे काम करने का निर्णय लिया और जनता का समर्थन पाने का यहां पर निर्णय लिया था, ठीक है। और दूसरा, एक और व्यापक विद्रोह से डरे हुए थे कि कहीं नील विद्रोह इतना ना बढ़ जाए कि हमें भारत से भागना पड़े, ठीक है। इसलिए यहां जो किसान थे इनको ऐसा लग रहा था कि भाई अंग्रेजी सरकार का हमें समर्थन मिलेगा, ठीक है। जब नील की खेती वाले जिलों में एक बगावत की खबर फैली तो लेफ्टिनेंट गवर्नर ने सन 1889 की सर्दियों में इलाके का दौरा किया, ठीक है। ये मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर यहाँ पर आए, उनको जांच करने के लिए आए, उन्होंने दौरा किया। रैयतों को लगा कि सरकार उनकी दुर्दशा से परेशान है। बरसात में, यानी कि बरसात के टाइम पर आए होंगे, ठीक है, तो बरसात में मजिस्ट्रेट एस्ले ईडन ने एक नोटिस जारी किया जिसमें कहा कि रैयतों को नील के अनुबंध मानने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा। हुआ क्या यहां पर समझो, देखो एक तरफ किसानों को ऐसा लग रहा था कि जो अंग्रेज सरकार है, ठीक है, ये किसानों का समर्थन देगी नील विद्रोह में, बागान मालिकों के खिलाफ समर्थन देगी, ठीक है। और यहां पर क्या है कि सरकार ने कदम उठाया, इनके लेफ्टिनेंट गवर्नर गए और एक दौरा करके चले आए, बस मत क्या हुआ, गए देख कर चले आए। इसके बाद में ये जो मजिस्ट्रेट थे, यानी कि जिला जो अधिकारी थे, ठीक है, उन्होंने मजिस्ट्रेट एस्ले ईडन थे उसमें, इन्होंने एक नोटिस जारी करके कह दिया कि भाई किसानों को अनुबंध मानने के लिए मजबूर ना किया जाए, ठीक है। अब इस नोटिस के आधार पर अगर आप देखोगे हमारे भारत देश के जो लोग हैं ये बात को बढ़ा चढ़ाकर बहुत बोलते हैं, मीडिया को ही देख लो भाई, चुटकी भर चीजों मुट्ठी भर बना देंगे, ठीक है, मुट्ठी भर बनाने का काम करते हैं भाई। कोर्ट बाद में फैसला सुनाता है, ये पहले सुना देते हैं, ऐसा यहाँ पर उस समय हुआ, ठीक है। जैसे ही नोटिस जारी की गई तो नोटिस के आधार पर लोगों में ये खबर फैल गई कि रानी विक्टोरिया ने नील की खेती ना करने का हुक्म दे दिया है। भाई रानी विक्टोरिया से कोई संबंध भी नहीं, पूरे भारत में तक बात नहीं फैली थी, लेकिन यहां पर लोगों ने बात फैला दी बंगाल में कि रानी विक्टोरिया ने, ठीक है, नील की खेती ना करने का हुक्म दे दिया है। ईडन किसानों को शांत करने और विस्फोटक स्थितियों को नियंत्रित करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन यहां पर किसानों ने सोचा कि भैया अब तो हमें इनका समर्थन मिल गया, ठीक है। उसकी कार्रवाई किसानों ने अपने विद्रोह का समर्थन मान लिया, ठीक है। किसानों को लगा अब तो हमारे साथ में अंग्रेज सरकार आ चुकी है, ठीक है, अब हम बागान मालिकों को खदेड़ खदेड़ के मारेंगे, ठीक है, समर्थन मिल गया इनको। अब जैसे जैसे समर्थन मिला, ठीक है, तो ये विद्रोह और फैला। अगले पॉइंट में कहा जा रहा है जैसे जैसे विद्रोह फैला, कलकत्ता में पढ़े लिखे लोग भी नील जिलों की ओर चल पड़े। उन्होंने रैयतों की दुर्दशा, बागान मालिकों की जोर जबरदस्ती और अत्याचारी नील व्यवस्था के खिलाफ लिखा। अब भैया यहाँ पर क्या हुआ, जैसे आप देखते हैं ना कोई अभी मतलब कांड जो हुआ है कोलकाता का, रेप कांड जो हुआ है, ठीक है, इसमें अगर आप देखो तो कई सारे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स ने पोस्ट डाली, वीडियो बनाए, इससे सरकार पर बहुत दबाव पड़ा। देखा आपने ना, सुप्रीम कोर्ट पर दबाव पड़ा, ठीक है, सीबीआई पर बहुत दबाव पड़ा। इसी तरह से उस समय जब इन्होंने जो ईडन थे ना, एस्ले ईडन, जब इन्होंने एक नोटिस लिखी, ठीक है, नोटिस लिखने के बाद जनता को ऐसा लगा कि भाई अब तो रानी विक्टोरिया ने हमें समर्थन दे दिया, ठीक है, और विद्रोह और फैलने लगा, ठीक है। तो अन्य कई सारे लोगों ने क्या किया कि भैया इस खबर को कवर करने के लिए गांव की ओर चल पड़े, ठीक, गांव की ओर चल पड़े और इनकी बात को सुन करके अधिक से अधिक लोगों तक फैलाने लगे, इनके बारे में लिखने लगे। अगले पॉइंट में कहा जाए, इस बगावत से परेशान सरकार को बागान मालिकों की रक्षा के लिए सेना बुलानी पड़ी। यानी इतने बड़े पैमाने पर बगावत फैल गई कि बागान मालिकों की सुरक्षा के लिए सेना खड़ी करनी पड़ गई। विद्रोह के व्यापक होने पर नील उत्पादन की जांच करने के लिए अब नील आयोग बना, जिसने बागान मालिकों को दोषी पाया, जोर जबरदस्ती के लिए उनकी आलोचना की। आयोग ने कहा कि नील की खेती रैयत के लिए फायदे का सौदा नहीं है, ठीक है। अब यहां पर होता क्या है कि जब बहुत बड़े पैमाने पर विद्रोह बढ़ गया, बागान मालिकों की जान खतरे में आ गई, सेना बुलानी पड़ी सुरक्षा के लिए, ठीक है, तब एक नील आयोग बनाया गया। इस नील आयोग ने आकर के ग्राउंड लेवल पर इसकी जांच की और ये पाया कि जो बागान मालिक है वो दोषी हैं, ठीक है, और वो क्या है, जनता से जबरदस्ती करने में लगे हुए, इसके लिए इनकी आलोचना भी की गई। और फिर उसके बाद में इन्होंने ये कहा कि नील की खेती जो है ये किसानों के लिए फायदे का सौदा नहीं है। आयोग ने रैयतों से कहा, यानी जो किसान थे उनसे कहा कि वे मौजूद अनुबंधों को पूरा करें, जो इन्होंने अभी तक डील करके रखी हुई है उनको पूरा करें, ठीक है, और आगे से अगर वो चाहें तो नील की खेती करना बंद कर सकते हैं, यहां पर ऐसा कह दिया गया। और इसके बाद में फिर धीरे धीरे नील की खेती जो थी वो यहां पर बंद हो गई। लेकिन हाँ, आगे देखो इस अगले पॉइंट में और कहा जा रहा है, इस बगावत के बाद अगर हम देखें तो बागानों में नील का उत्पादन धराशायी हो गया। कहां पर? बंगाल में, याद रखना, ठीक है, बंगाल में बागान जो थे यहाँ पर नील का उत्पादन धराशायी हो गया। अब जब यहाँ पर नील का उत्पादन धराशायी हो गया, लेकिन मार्केट अभी भी ओपन है, डिमांड अभी भी ओपन है, तो जब तक डिमांड खत्म नहीं होगी तब तक सप्लाई करना कैसे बंद कर दिया जाए, ठीक है। तो बागान मालिक जो थे उन्होंने जैसे ही बंगाल में इस नील का उत्पादन करना बंद किया तो ये अन्य दूसरे इलाकों में चले गए। कहां पर? इसके बाद बागान मालिक बिहार पर ध्यान देने लगे, ये यहां पर आए और यहां पर भी इन्होंने इसी प्रक्रिया को अपनाया, ठीक है। कहा जा रहा है ये बिहार की ओर है। 19वीं सदी के आखिरी में कृत्रिम रंगों का निर्माण होने लगा, इससे उनका व्यवसाय बुरी तरह से प्रभावित हो गया, ठीक है। देखो कब की बात की जा रही है, ये एक मिनट, 19वीं सदी के आखिरी में, यानी कि हाँ यही लगभग आप कह सकते हो सन 1900 से कुछ पहले, ठीक है, 1880, 90, 1900 इसके आसपास की बात की जा रही है। इस समय तक आते आते कृत्रिम रंगों का निर्माण हो गया। लेकिन इससे पहले जब ये 1859 में बंगाल से भगाए गए, ठीक है, तो बंगाल से भगाने के बाद में ये पहुंच गए बिहार में, और बिहार में भी इन्होंने यही किया। बिहार में कहा भाई कर्जा ले जाओ, 25% जमीन पर नील की खेती कर लो, ठीक है। जैसे आज के टाइम पर नहीं कहा जाता है कि भाई आपको बाइक चाहिए, हाँ चाहिए, ठीक है भाई 10% बस आप जमा कर दो, बाकी EMI आपकी बना देंगे और बाइक चलाओ जाके। कार चाहिए, हाँ चाहिए, 10% जमा करो, ठीक है, 90% हम आपको मतलब उस पर दे देंगे कर्जे पे, ठीक है। लोग लेकर के भाई इंडिया में एक डेटा कहता है कि इंडिया में 60 से 70%, ठीक है, 60 से 70% जो आपको व्हीकल देखने को मिल रहे हैं फोर व्हीलर, ठीक है, ये लोन पर हैं, और इनमें से भी 90% ऐसे हैं जो 90% लोन पर लिए गए हैं, केवल 10% दिया गया, 10% पैसा दिया गया और 90% किस्त बनवाई गई है। समझो इतने बड़े पैमाने पर ब्याज, ये मतलब कर्जे का व्यापार चल रहा है, ठीक है। तो अगर आप कर्जा देने वाली कंपनी बन जाते हो ना, तो मतलब समझ लो कि बहुत फायदे का सौदा है ये, ठीक है, आज के टाइम पर। आगे बढ़ते हैं, हाँ, तो यहाँ पर 19वीं मतलब जो ये बिहार की ओर गए और बिहार में भी इन्होंने यही काम करना शुरू कर दिया। 19वीं सदी के आखिरी तक आते आते कृत्रिम रंगों का निर्माण होने लगा। इससे जो बागान मालिकों का जो व्यवसाय था वो बुरी तरह से प्रभावित हुआ, फिर भी वे उत्पादन फैलाने में सफल रहे, ठीक है। इनका देखो व्यापार तबाह होने लगा था, प्रभावित हुआ था, लेकिन इसके बाद भी ये व्यापार फैलाने में, उत्पादन फैलाने में सफल रहे। ये बिहार में और इसके अलावा अन्य कई सारे इलाकों में इन्होंने दक्षिण भारत में भी कई, दक्षिण भारत में तो कम ही किया था, ठीक है, बिहार साइड में इन्होंने बहुत बड़े पैमाने पर इसका उत्पादन करवाया था। जब महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से लौटे तो बिहार के किसान ने उन्हें चंपारण आकर के नील किसानों की दुर्दशा देखने का न्योता दिया। फिर 1917 में महात्मा गांधी ने इस दौरे के बाद नील बागान मालिकों के खिलाफ चंपारण आंदोलन की शुरुआत की। तो नील बागान मालिकों के खिलाफ दो आंदोलन हुए, एक नील विद्रोह आप कह सकते हो जो कि बहुत भयानक विद्रोह था, और दूसरा चंपारण आंदोलन जो कि गांधी जी ने शुरू किया था, ठीक है। तो नील विद्रोह भी हमने डिस्कस कर लिया एंड आज का हमारा ये चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट होता है, ठीक है। जो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, ठीक है। Telegram पर भी ज्वाइन कर लेना, Instagram पर फॉलो नहीं किया तो कर लो, और व्हाट्सएप पर जरूर फॉलो कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड की गई है। आपको हमारे नोट्स चाहिए हैं, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है, कंप्लीट कोर्स ज्वाइन करना है, तो अभी के अभी दृढ़ संकल्प ऐप को डाउनलोड करो। ऐप की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है। कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप पर हमें मैसेज कर सकते हो, ठीक है। नोट्स वगैरह लेना है, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है, कोई भी आपको सवाल पूछना है तो आप इस नंबर पर मैसेज कर सकते हो। जो अगला चैप्टर हमारा होने वाला है वो है आदिवासी दीकू और एक स्वर्ण युग की कल्पना, ठीक है। ये चैप्टर हम डिस्कस करेंगे संभवतः आज 12 बजे, नहीं तो रात को 8 बजे इसकी क्लास आएगी, ओके। अभी दो क्लास चल रही हैं और 2 दिन के बाद में 3 क्लास हो जाएंगी, आज और कल और संभवतः 2 ही क्लास आएंगे, उसके बाद में 3 क्लास हम डेली लेकर के आएंगे आपके लिए, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद साथियों।